हाय बच्चे, welcome to you on my YouTube channel the Orbit Brilliant Academy. मैं फैसल आप लोगों के सामने शुरू करने जा रहा हूँ companyaccounts का issue of debentures topic. Issue of debentures को समझने से पहले हम थोड़ा सा समझते हैं कि ये डिबेंचर्स होता क्या है। थोड़ा सा चलो पहले इसके बारे में हम डिस्कस करें, डिबेंचर्स होता क्या है। कंपनी को लोन की ज़रूरत होती है तो कंपनी क्या करेगी, लोन लेगी। अब लोन तो कंपनी कहाँ से लेगी, कंपनी के पास दो ऑप्शन होते हैं। एक आप समझो कि कंपनी जो है लोन जब लेगी तो कंपनी एक या तो बैंक से ले सकती है या पब्लिक से ले सकती है। अब बैंक से लेंगे तो आप समझो, आप बैंक से अगर लोन लेने जाते हो तो बैंक आपसे क्या करती है, बैंक अपने कंडीशंस डालती है कि हम आपसे इतने रेट से इंटरेस्ट लेंगे। यानी कंपनी जो बैंक होती है रेट खुद डिसाइड करती है, टेन्योर्स खुद डिसाइड करती है, इतने समय के लिए हम आपको लोन देंगे। साथ में आपको सिक्योरिटी देनी पड़ती है। सिक्योरिटी के मतलब यानी आपको बदले में कोई कागज़, ज़मीन के कागज़ या प्रॉपर्टीज़ के कागज़ आपको देने पड़ते हैं। तो दैट्स अगर कंपनी बैंक से लोन लेने जाती है तो उसके साथ दो बातें होंगी। एक कंपनी का जो बैंकर होगा वो डिसाइड करेगा कि रेट कितना होना चाहिए। दूसरी बात है कंपनी का जो बैंकर होगा वही डिसाइड करेगा कि कितने समय में आपको लोन रिपे करने होंगे। तीसरी बात है कंपनी का जो बैंकर होगा वही डिसाइड करेगा कि जो सिक्योरिटीज़ है कितनी पे करनी होगी। दैट मीन्स आपको अपने प्रॉपर्टी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं क्या देने होंगे। अब समझो हम अगर पब्लिक से लेते हैं तो पब्लिक से लेने के लिए तो पब्लिक तो मास है, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे हम बड़े हो जाएंगे। तो पब्लिक के सामने में कंपनी बड़ी होती है तो ऑब्वियसली कंपनी रेट डिसाइड करती है कि वो रेट क्या देगी, कितने समय में पैसे वापस करेगी, और साथ ही साथ कंपनी ही डिसाइड करती है कि वो सिक्योरिटी देगी नहीं। तो आप मोटा-मोटा समझ सकते हो कि नॉर्मल वे में जो कंपनीज होती हैं उनको पब्लिक के हाथों में अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने की कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इतने ज़्यादा लोग हैं, आप किनको किनको अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो दोगे। तो दैट्स वाई कंपनी का जो लोगो होता है इसी पे लोग ट्रस्ट करते हैं और कंपनी को लोन दे देते हैं। तो एक तरह से कहो, चलो अब आपको समझ में आ गया होगा डिबेंचर है क्या। तो पब्लिक से जब कंपनी लोन लेती है तो बदले में एक सर्टिफिकेट देती है। वो सर्टिफिकेट जो होता है वही एक तरह से कहो कि अपनी भाषा में आप कह सकते हैं कि एक सर्टिफिकेट है लोन का, सर्टिफिकेट ऑफ लोन। ये आपके लिए एक तरह से कहो कि पब्लिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपके डिबेंचर्स हैं। यानी आपने लोन लिया, हम एक्स वाई जेड कंपनी है, हमने पब्लिक से लोन लिए हैं। लोन की रकम जो होती है वो नॉर्मली सौ रुपये, दस रुपये, बीस रुपये इस टाइप का होता है। तो उसके बदले में हम उनको एक लिखित में एक सर्टिफिकेट देते हैं कि हमने आपसे इतने परसेंट ब्याज पे, इंटरेस्ट पे लोन लिया है, जिसको हम इतने समय में रीपे कर देंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट्स पे लिखा होता है और उस पे कंपनी का सील लगा होता है, कि स्टम्प लगा होता है। यही आपका डिबेंचर्स है। तो मोटी मोटी भाषा में आप डिबेंचर्स होता क्या है ये तो समझ रहे हो। अब यहीं पे हम डिबेंचर्स के kinds भी आपको कर देते हैं। तो इसमें एक चीज़ और थोड़ी सी मैं इसमें प्रॉपर्टीज़ भी आपको गिना लूँ। तो अभी हम इसकी प्रॉपर्टीज या फीचर्स की बात कर रहे हैं। प्रॉपर्टीज या फीचर है तो पहली बात, कंपनी का जो डिबेंचर्स होता है यह कंपनी के एक तरह से कहो कंपनी ने लोन लिया है, इसका एक सर्टिफिकेट होता है। सर्टिफिकेट इस पे कंपनी का सील जो होता है वो अंकित होता है, यानी कंपनी का जो लोगो है वो लगा रहता है। इसके साथ साथ आप कह सकते हो इस पे जो होता है टेन्योर पहले से फिक्स होता है। उसके बाद इसमें जो होता है प्री डिसाइड रेट होते हैं, पहले से रेट भी पता होता है। तीसरी, जो कंपनी के डिबेंचर्स होते हैं वो सिक्योर्ड होते हैं। सिक्योर्ड का अर्थ हो गया कि अगर कंपनी जो है अपने टाइम पे डिबेंचर्स के पैसे वापस नहीं कर पाते डिबेंचर होल्डर को, तो डिबेंचर होल्डर न्यायालय में यानी कोर्ट में केस कर कर अपने जो सिक्योर्ड एसेट्स हैं उनको बिचवा कर अपने पैसे वापस ले सकती है। इसके साथ कंपनी का जो डिबेंचर्स होता है ये एक तरह से कि लॉन्ग टर्म प्रॉपर्टीज़ का लोन होता है, यानी इसमें लॉन्ग टर्म लोन कह सकते हो आप इसे। तो ये तो आपको क्लियर हो गया कि कंपनी के डिबेंचर्स की जो प्रॉपर्टीज या फीचर्स हैं वो कितने हैं। अच्छा, अब जब हम डिबेंचर्स को जान ही रहे हैं तो इसके साथ साथ एक टॉपिक और है बॉन्ड, इसको भी हम समझ लेते हैं। बॉन्ड्स होता क्या है? बॉन्ड्स पहले के ज़माने में सिर्फ गवर्नमेंट जारी किया करती थी। गवर्नमेंट का काम क्या होता था, गवर्नमेंट को अगर लोन वोन की ज़रूरत है तो गवर्नमेंट बदले में बॉन्ड दे इशू कर देती थी, जिसके थ्रू पब्लिक से उनके पास पैसे आ जाते थे। बाद में वो पब्लिक को अपने पैसे जो होती थी वापस कर देती थी। तो ये बॉन्ड का सिस्टम हुआ करता था जो पहले चलता था। अब बॉन्ड जो है, जो हमारे सेमी गवर्नमेंट जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं और जो बाकी जो पब्लिक कंपनीज हैं वो भी अब बॉन्ड इशू कर सकते हैं। बॉन्ड्स में और डिबेंचर्स में मोटा मोटा सिर्फ इंटरेस्ट का फ़र्क है। बॉन्ड्स में इंटरेस्ट प्री डिसाइड नहीं होता। इंटरेस्ट जो डिबेंचर्स होता है, डिबेंचर में तो आपको बताया मैंने कि डिबेंचर्स के इंटरेस्ट प्री डिसाइड होते हैं, पहले से फिक्स होते हैं कि कंपनी इतने परसेंट आपको इंटरेस्ट देगी। बॉन्ड जो होता है नॉर्मली क्या होता है, जो उसकी फेस वैल्यू होते हैं उससे कम कीमत पे इशू किया जाता है। तो दैट्स, इसको आप डीप discount बॉन्ड भी कह सकते हो, इस टाइप का वर्ड्स यूज़ किया जाता है। कुछ लोग इसे जीरो कूपन बॉन्ड भी कहते हैं। तो बॉन्ड का मतलब क्या बता दिया, बॉन्ड हो गया या जीरो कूपन बॉन्ड हो गया या डीप discount बॉन्ड क्या होता है। तो आप कहोगे कि बॉन्ड जो होता है वो जो बॉन्ड की फेस वैल्यू होती है उससे कम कीमत पे इशू किया जाता है। और जो जो इशू की प्राइस होती है और जो बॉन्ड का फेस वैल्यू होता है, इसका जो डिफरेंस होता है यही इंटरेस्ट होता है। जैसे चलो मैं एक एग्जांपल से बता दूं कि कंपनी ने सौ रुपये वाले बॉन्ड्स जो हैं इशू किए। अब सौ रुपये वाले जो बॉन्ड्स इशू किए हैं कंपनी ने, इसे सत्तर रुपये में इशू किए जो फाइव इयर्स के लिए है। तो दैट मीन्स कंपनी जो है सत्तर रुपये आज आपसे ले रही है और जब कंपनी पाँच साल के बाद आपको वापस करेगी तो कंपनी उसे आपको हंड्रेड रुपीज़ वापस करेगी। तो ये जो तीस रुपये डिफरेंस निकल के आ रहा है हंड्रेड और सेवेंटी का डिफरेंस, ये आपके इंटरेस्ट को इंडिकेट कर रहा है। क्लियर है? तो, तो अब हम बता रहे थे आपको कि डिबेंचर्स की kinds भी हम यहीं स्टडी कर लेते हैं कि डिबेंचर्स कितने तरीके के होते हैं। इसमें सबसे पहला डिबेंचर है that is called convertible debentures. Convertible debentures are those debentures which can be converted into shares और other debentures during the period of life. मतलब जो डिबेंचर्स की टर्म है, जो पीरियड्स है, जितने समय के लिए डिबेंचर्स को इशू किया गया है, उस बीच में उसको कन्वर्ट करके दूसरे शेयर्स में या डिबेंचर्स में बदल दिया जाएगा। That is called convertible debentures. Non convertible हो गया जिसको उसके पीरियड ऑफ लाइफ में यानी उसके लाइफ पीरियड में कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, उनके पैसे वापस किए जाएंगे। That is called non convertible debentures. एक होता है सिक्योर्ड डिबेंचर्स, इसी को हम मॉर्गेज डिबेंचर्स भी कहते हैं। सिक्योर्ड या मॉर्गेज डिबेंचर्स क्या होता है? तो वे डिबेंचर्स जिसके बदले में कंपनी की कोई प्रॉपर्टी या एसेट्स को सिक्योर्ड करके रखा गया है, यानी कंपनी ने अपने कोई एसेट्स को बंधक के रूप में यानी एक गिरवी के रूप में रख दिया है, दैट इज कॉल्ड मॉर्गेज या secured debentures. Unsecured debentures, naked debentures भी इसको कहते हैं। मॉर्गेज इसका नाम हो गया सिक्योर्ड का। अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स होते हैं जिसके बदले में कंपनी ने कोई एसेट्स जो है सिक्योर्ड नहीं किया है, यानी एक एसेट्स भी कोई भी एसेट्स को बंधक के रूप में नहीं रखा है, रिजर्व नहीं किया है, that is called unsecured debentures. आज के टाइम पे ये डिबेंचर्स नॉर्मली इशू नहीं होते हैं, ठीक है, बट फिर भी आपको जानना है। अब एक होता है रजिस्टर्ड डिबेंचर्स। रजिस्टर्ड डिबेंचर्स होता है, इसमें क्या है कि कंपनी के जितने भी डिबेंचर होल्डर होते हैं, कंपनी अपने पास एक डिबेंचर्स होल्डर के रजिस्टर को रखती है, उस पर सभी डिबेंचर होल्डर के नाम लिखे होते हैं, that is called registered debentures. एक होता है बियरर डिबेंचर्स। बियरर डिबेंचर्स कहते हैं जिसमें कंपनी के जो डिबेंचर होल्डर होते हैं, कंपनी उनका रिकॉर्ड नहीं रखती, कंपनी सभी को अपने यहाँ डिबेंचर्स दे दी और उसके बाद कंपनी फ्री हो गई। जो भी डिबेंचर को लेकर आएगा, उस सर्टिफिकेट को लेकर आएगा, कंपनी उसको पैसे उसके वापस कर देगी, दैट इज बियरर डिबेंचर्स। ऐसे एक होता है रिडीमेबल और एक होता है इररिडीमेबल। रिडीमेबल डिबेंचर्स कहते हैं ऐसे डिबेंचर्स जिनके पैसे कंपनी जो है वो अपने पीरियड ऑफ लाइफ में वापस कर देगी, यानी जो डिवेंचर्स का टेन्योर है उसके बीच में उनके पैसे रिडीम्ड कर दिए जाएंगे, दैट इज कॉल्ड रिडीमेबल। और जिनके पैसे वापस नहीं किए जाएंगे दैट इज कॉल्ड इररिडीमेबल। इसके बदले में कंपनी क्या करती है, उनको दूसरे डिवेंचर्स या शेयर्स दे देती है, यानी पैसे नहीं देंगे, पैसे के सिवा आपको कुछ और दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये टोटल हमारे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ काइंड्स हो गए, सब एक दूसरे के convertible, non convertible, secured, unsecured, registered, bearer और रिडीमेबल, इररिडीमेबल, ऐसे करके आप याद कर लोगे इन्हें, ठीक है। इनसे वन मार्क्स के क्वेश्चंस कई बार पूछे गए हैं, दैट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जो यहाँ इसका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आएगा वो डिवेंचर्स का शेयर से डिफरेंसेस आपसे पूछा जा सकता है कि अगर हम डिवेंचर्स में और शेयर्स में डिफरेंस की बात करें तो क्या डिफरेंस है। चलो तो आप इसमें ना पॉइंट्स की तरह इसको ले लो, बेसिस ऑफ डिफरेंस, ठीक है। और इसके बेसिस पर अब हम करते हैं डिवेंचर्स में और शेयर्स में क्या डिफरेंसेस है। तो चलो बेसिस ऑफ डिफरेंस के बेसिस पे अब कैपिटल और वर्सेस लोन हम ये मान के चलते हैं, वर्सेस लोन। तो डिवेंचर जो है एक तरह से कहो कंपनी के लिए लोन है, ठीक है, और जो शेयर्स है वो कंपनी का एक कैपिटल है। एक पॉइंट आपको क्लियर हो गया। अब ऑनरशिप के ऑनर का नाम अगर बात करें तो ऑनर्स में डिवेंचर के जो ऑनर होते हैं उनको हम डिवेंचर होल्डर कहते हैं, डिवेंचर होल्डर। ये कंपनी के लिए एक तरह से कहो क्रेडिटर्स हैं, लोन देने वाले हो गए। और शेयर के जो होल्डर होते हैं इनको हम शेयर होल्डर कहते हैं। तो ये कंपनी के लिए एक तरह से कहो शेयर होल्डर जो है कंपनी के मालिक हो गए एक तरह से आप कह लो अपनी भाषा में, ठीक है। अब ऑनर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात है, अब रिटर्न की बात किया जाए तो रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर करें तो हमारा क्या है, डिवेंचर होल्डर जो होते हैं इनको इंटरेस्ट मिलता है प्री डिसाइड रेट से, और जबकि शेयर होल्डर जो होते हैं इनको डिविडेंड मिलता है। तो इसमें रेट का जो सीन है वो क्या है कि अगर प्रेफरेंस शेयर्स है तो उनके तो प्री डिसाइड होते हैं, इक्विटी शेयर्स में कोई डिसीजन नहीं होता, ठीक है। ये अब आपको क्लियर हो गया। ऐसे ही रिटर्न के बाद अगर हम बात करें तो सिक्योर्ड की बात करें, इनके पैसे जो होते हैं हाईली सिक्योर्ड होते हैं, नॉर्मली हाईली सिक्योर्ड होते हैं, यानी इनके पैसे डूबने के चांसेस थोड़े कम होते हैं आप कह सकते हो। और इनके जो होते हैं नॉन सिक्योर्ड माने जाते हैं, क्यों? क्योंकि ये तो मालिक है, मालिक है तो जाहिर सी बात है डूबेगा तो बियर तो करना ही पड़ेगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ है वोटिंग राइट की बात की जाए, वोटिंग राइट, तो इनको वोटिंग राइट नहीं होता है और इनके पास वोटिंग राइट होता है, ठीक है। और अगर आप कहोगे तो और भी पॉइंट्स आप गिना सकते हो कि डिवेंचर्स और शेयर्स में क्या डिफरेंसेस हैं, तो इसमें एक राइट हो जाएगा। अब इसमें एक केस और है, इश्यू ऑन discount. तो डिवेंचर्स को discount पे इशू किया जा सकता है, इसको discount पे इशू नहीं किया जा सकता। ये तो मैंने आपको शेयर टॉपिक में भी बताया कि शेयर जो होते हैं discount पे इशू नहीं किए जा सकते हैं, जबकि डिवेंचर्स को हम discount पे अभी इशू कर सकते हैं, आगे हम सीखेंगे भी, ठीक है। तो इस तरीके से मोटे-मोटे पॉइंट्स हैं, आप थोड़ा-थोड़ा ध्यान लगा लेना। ये बड़े फेवरेट क्वेश्चंस माने जाते हैं टीचरों के कि मोस्ट ऑफ द टाइम अभी जब आपके ये टॉपिक शुरू होगा तो स्कूल में टीचर्स आराम से आपसे पूछेगा कि आखिर शेयर और डिवेंचर्स में डिफरेंसेस क्या है। एक चीज़ और कर लो आप इसमें कि जब कंपनी अगर वाइंड अप हो रही होती है, क्लोज हो रही होती है, बंद हो रही होती है, तो डिवेंचर होल्डर के पैसे पहले रिफंड किए जाते हैं, वापस होते हैं, उसके बाद अगर पैसा बचेगा देन शेयर्स में वापस किए जाएंगे। तो इस तरीके से आपके पास करीब करीब तीन तीन छः सात पॉइंट हो गए, आप आराम से कवर कर सकते हो, ठीक है। अब हम आ रहे हैं इसकी टॉपिक issueofdebentures. अब यहाँ से हम practical टॉपिक पे शुरू हो रहे हैं। issueofdebentures जो होता है, issueofdebentures तीनों केस में हो सकते हैं, यानी एट पार पे भी आपको डिवेंचर्स इशू करने का ऑप्शन है, ठीक है, एट premium पे भी आप डिवेंचर्स इशू करते हो और एट discount भी आप डिवेंचर्स इशू कर सकते हो। यानी कंपनी के पास ये तीनों राइट्स हैं। एट पार का मतलब आप जानते हो कंपनी जो है जितने का डिवेंचर्स है उतने में ही बेच रही है, यानी सौ के डिवेंचर्स को सौ में इशू की जा रही है, that is called at par. ऐसे एट premium यानी जितने का डिवेंचर्स है उससे अधिक कीमत पर हम डिवेंचर्स को इशू कर पाते हैं, that is called at premium. और एट discount का मतलब जितने का डिवेंचर है उससे कम कीमत पर अगर आप डिवेंचर्स को इशू कर रहे हो तो that is called at discount. चलो अब एंट्रीज में हम सीख लें। यहाँ पे डिवेंचर जो है बिल्कुल शेयर की तरह सरल है, आप आराम से इसको कवर कर सकते हैं। चलो एक एक करके हम समझते हैं। अब इसकी फर्स्ट एंट्री को समझते हैं, for issueofdebentures. Issue of debentures, अब मैं शॉर्ट में लिखूंगा, आप ध्यान देना। अब इश्यू हम कर रहे हैं, एक केस हो सकता है, तो इश्यू के केस पे क्या एंट्री होगी बेटा, तो यहाँ पे अब नॉर्मली पैसा आता है आपके पास तो आप एंट्री दिखाओगे बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है। टू में डिवेंचर्स के पैसे आ रहे हैं तो टू में डिवेंचर्स application account. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना कि एक परसेंटेज नॉर्मली 8%, 7%, 9% कुछ इस टाइप का रेट दिया रहता है डिबेंचर्स को जब इशू किया जाता है। जरूरी नहीं है कि 8% हो, 5%, 12%, 11% कुछ भी दे सकता है, बट लिखना ज़रूरी होता है, इंटरेस्ट लिखते हैं हम ऐसे। फिर जब हमारी दूसरी एंट्री होगी, दूसरी एंट्री क्या होगी, Issue of Debentures के बाद हम क्या करते हैं, डिबेंचर्स का जो एप्लीकेशन का पैसा होता है उसको हम ट्रांसफ़र कर देते हैं आगे, कहाँ, जो डिबेंचर्स में। तो फिर वहाँ पे एंट्री बना दोगे आप debentures application account, debenture application account debit to में आप कर दोगे डिबेंचर। अब यहाँ पे रेट डालना मैंडेटरी होता है, रेट जरूर डालोगे। तो अब यहाँ पे वही बताया कि रेट जो होता है मैंडेटरी होता है, वो 8%, 5%, 7% कुछ भी हो सकता है, आप लिख देना, वो आदत डाला करो, इसके बिना आपके क्वेश्चन जो होंगे गलत माने जाएंगे। अब हमने वही लिख दिया, तो ये हो गया दूसरी एंट्री होगी। अब तीसरी एंट्री क्या होगी, अलॉटमेंट की एंट्री करोगे, अलॉटमेंट ड्यू कर रहे हो आप, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वैसे मान लो हम 8% ही लेते हैं, 8% डिबेंचर्स अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट। पूरा शॉर्ट में हम लिख रहे हैं, आप पूरा पूरा लिखने की आदत डालिए, बट यहाँ पे अभी स्पेस की भी बात होती है और मैं चाह रहा हूँ कि सारे सारे ही हो जाए। तो 8% डिबेंचर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट टू में आप ऐसे लिख दोगे 8% डिबेंचर्स अकाउंट, ठीक है। ऐसे जब हम अगली एंट्री करेंगे तो हम अलॉटमेंट के पैसे रिसीव करेंगे, अलॉटमेंट के पैसे, अब ऐसे हम अलॉटमेंट के पैसे रिसीव करेंगे तो हमारे पास पैसे आ रहे हैं, तो हम एंट्री बना देंगे बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू में आप 8% debenture allotment account, debenture allotment, ऐसे करके आप एंट्री दिखा दोगे। ऐसे जब हम आगे बढ़ेंगे तो कॉल्स की एंट्री होगी, कॉल्स की एंट्री भी आप ऐसे ही दिखा दीजिए, ठीक है। तो कॉल्स की एंट्री क्या हो जाएगी, ये फिफ्थ एंट्री हम ले रहे हैं मान लो, तो वही डिबेंचर्स है उसका हम कॉल्स कर रहे हैं, तो फिर वही आप लिखोगे 8% डिबेंचर्स कॉल है, फर्स्ट कॉल है, सेकंड कॉल है, जो भी मैं सिर्फ कॉल्स लिख देता हूँ, ठीक है। कॉल्स अकाउंट डेबिट टू में आप क्या करोगे, 8% डिबेंचर्स अकाउंट। अब यहाँ पे अगर फर्स्ट कॉल है तो फर्स्ट कॉल इंडिकेट कर दीजिए, सेकंड कॉल है तो सेकंड कॉल लिख दो, फाइनल कॉल है तो फाइनल कॉल लिख दो। यहाँ पे आप फर्स्ट लिख सकते हो, सेकंड लिख सकते हो, फाइनल लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो। देन फिर जब पैसे रिसीव्ड होंगे तो पैसे रिसीव्ड होने की एंट्री दिखा दोगे, पैसा रिसीव्ड हुआ तो बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा, तो बैंक अकाउंट डेबिट कर दिया। टू में आप क्या करोगे, फिर ऐसे डिबेंचर्स जो भी कॉल्स है उस कॉल्स के अकाउंट, कॉल्स अकाउंट।
यहाँ पे रेट है तो रेट दिखा दो, एट परसेंट है, eight percent, five percent, seven percent जो भी है आप उस हिसाब से रेट की एंट्रीज दिखा सकते हो। ये तो हो गया पार की एंट्री। ऐसे हम premium की एंट्रीज बना सकते हैं। Premium के टाइम पे क्या होगा, देखो पहली एंट्री तो नॉर्मली अब आप जानते हो कि premium जो होता है वो किसी भी टाइम पे हो सकता है, एप्लीकेशन पे हो सकता है, फर्स्ट कॉल पे भी हो सकता है, अलॉटमेंट पे भी हो सकता है, फाइनल कॉल पे भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। But most of the time जो आप जानते हो कि अलॉटमेंट पे ही premium ड्यू होता है। तो जब premium होगा तो यहाँ पे आप एंट्री दिखा दोगे, जो आप एंट्री दिखा रहे हो जैसे एट परसेंट, जब premium ये थर्ड एंट्री आप जब करते हो, जब अलॉटमेंट ड्यू करते हो तो eight percent debenture allotment account debit करते हो आप, टू में एट परसेंट डिवेंचर लिखते थे आप, एट परसेंट डिवेंचर्स अकाउंट, ये तो लिखते ही थे। यहीं पे आप क्या करोगे, सिक्योरिटी premium रिजर्व को भी एंट्री दिखा दोगे, सिक्योरिटी premium रिजर्व, इसकी एंट्री भी आपको दिखानी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा। अब यही अगर सपोज करो कि फर्स्ट कॉल के माने एप्लीकेशन के टाइम पे premium होता तो फिर यहाँ पे जो आप एप्लीकेशन के टाइम पे जब आप बना रहे थे तो ये वाली एंट्री जो होती जैसे हम यहाँ पे लिख रहे हैं तो एप्लीकेशन यहीं पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी टू में सिक्योरिटी premium रिजर्व लिख देते। अगर ये होता तो, अगर मान लो ये फर्स्ट कॉल पे भी होता तो यहाँ पे भी टू में सिक्योरिटी premium रिजर्व हो जाता। मतलब ये एक बताया आपको आइडेंटिकल कि नॉर्मल वे तो आप भी जान रहे हो कि अलॉटमेंट के टाइम पे ही premium होता है तो हमने अलॉटमेंट के साथ ही इसको दिखाया। बट अगर एप्लीकेशन पे होता तो बैंक वाली एंट्री तो नॉर्मल होती, जब हम उसको ट्रांसफ़र करते हैं तो हम लिखते हैं eight percent debenture application to में एट परसेंट डिवेंचर्स, यहीं पे टू में सिक्योरिटी premium रिजर्व हो जाता। ऐसे अगर फर्स्ट कॉल पे होता तो eight percent debenture first call account debit to eight percent debenture to में यहीं पे सिक्योरिटी premium रिजर्व होता। फाइनल कॉल है तो फाइनल। कई बार क्वेश्चंस को ट्रिकी बनाने के लिए application, allotment, first call, final call चारों पांचों पे बांट दिया जाता है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ये भी आपके लिए ऑप्शन है, ठीक है। अब ऐसे हम चलो discount की भी बात कर लें। Discount भी अगर कुछ नहीं कहा हो तो discount का जो टॉपिक होता है वो कहाँ पे होता है, अलॉटमेंट के साथ होता है। तो चलो अगर अलॉटमेंट पे है तो अब एक बार देखो, premium तो हमारे लिए फ़ायदा था तो हमने इसे क्रेडिट किया था। अब discount तो हमारे लिए लॉस है, यानी कंपनी जो है डिवेंचर्स को कम कीमत पे बेच रही है, तो कम कीमत पे बेच रहे हैं तो हम यहाँ पे एंट्री जैसे दिखा रहे थे, तो यहाँ पे हम एंट्री क्या बनाए थे, एट परसेंट डिवेंचर अलॉटमेंट की एंट्री बना रहे हैं, अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट, पूरा लिखो चलो साफ से, डेबिट टू में आप क्या करते हो, टू में आप डिवेंचर्स करते थे, यहीं पे आप क्या करो वो डिवेंचर्स का जो discount है वो भी इंडिकेट कर दो, तो discount on issueofdebentures, इसको भी यहीं पे डेबिट कर दीजिएगा। टू में आपका आ जाएगा वही एट परसेंट डिवेंचर्स है तो एट परसेंट डिबेंचर्स अकाउंट। तो बस ये ध्यान रखिए कि discount है तो discount लॉस होता है, वो डेबिट हो जाएगा, और premium है, premium फ़ायदा होता है तो वो क्रेडिट हो जाएगा। इतना सा एंट्री हुआ। अब इसके साथ एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर वही एप्लीकेशन पे भी होता तो वहाँ पे भी वो डेबिट हो सकता था, फर्स्ट कॉल पे होता तो वहाँ पे भी वो डेबिट हो जाता, उसके अमाउंट को आप डेबिट करो। तो ये तो टॉपिक आपके क्लियर हो गया, एंट्रीज आपको समझ में आ रही है एट पार के, premium के, discount के। अब discount में कंडीशंस को ध्यान रखिएगा कि जब कंपनी अपने डिवेंचर्स को discount पे इशू करती है तो उसके लिए मैंडेटरी होता है कि कंपनी जो है डिवेंचर्स के जो लाइफ है, स्पान है, लाइफ टाइम है, उसके बीच में ही आपको डिवेंचर्स के जो discount होते हैं उनको राइट ऑफ करना मैंडेटरी होता है। राइट ऑफ करने की एंट्री जो है मैं आपको यहाँ पे सिखा देता हूँ कि हम अगर discount के बाद चाहे बोला हो चाहे नहीं बोला हो, हम राइट ऑफ जरूर करते हैं। राइट ऑफ करने की एंट्री क्या हो जाती है, तो राइट ऑफ करेंगे तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर सिक्योरिटी premium रिजर्व में पैसा है तो उससे आप राइट ऑफ कर लो। सिक्योरिटी premium रिजर्व में अगर पैसा है तो आप उसको डेबिट कर दो, इफ लिख देता हूँ क्वेश्चंस में, ठीक है। और ऐसे ही अगर मान लो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में पैसा है तो आप उससे ले लो, statement of profit and loss account, इसको भी डेबिट किया जा सकता है। टू में यहीं पे ये जो discount का पैसा है इसको आप ले लोगे, तो discount on issueofdebentures account ये आप दिखा दोगे। मतलब अगर आपके पास premium में पैसा है तो premium टू में discount on issueofdebentures, अगर premium में पैसा नहीं है तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल टू में discount on issueofdebenture. अगर सपोज करो कि discount ज़्यादा है और premium में सफिशियंट पैसा नहीं होता है, सपोज करो जैसे ले लो कि discount जो है तीन लाख रुपए है और premium में सिर्फ एक लाख बीस हज़ार रुपये है, तो हम क्या करेंगे, सिक्योरिटी premium रिजर्व डेबिट कर देंगे वन ट्वेंटी से, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल वन एट्टी से कर दोगे, टू में discount on issueofdebentures ये आप शो कर दीजिएगा, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखो, मैंने जितने भी आपको ये टॉपिक कराए हैं इन सब के क्वेश्चन आपके dkgoel बुक से जितने भी practical क्वेश्चंस हैं वो मैंने सॉल्व कर रखा है, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उनसे भी इनको टैली करा लो। यानी जैसे पार का टॉपिक आपने समझ लिया, अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर लो मेथड्स जो है। उसके बाद आप क्या करो, डिस्क्रिप्शन में आपके क्वेश्चंस दे रखे हैं, मैंने क्वेश्चंस के लिंक दे रखा है मैंने, आप उनसे Question नंबर वन टू थ्री ऐसे करके देखोगे। देन फिर जैसे premium का टॉपिक आपने समझ लिया, देन फिर वैसे डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन में उसके भी लिंक दे रखा है, उसके भी क्वेश्चंस को आप देख सकते हो। वैसे ही discount का टॉपिक है, इसके भी टॉपिक को करा दिया है और इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, ठीक है। तो आप आराम से जो आपकी बुक है dkgoel की, उसके practical क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस भी आपको डिस्क्रिप्शन में है, आप आराम से उनको देखिए और फिर इनको कवर कीजिए। तो अब जो ये टॉपिक हम शुरू करने जा रहे हैं वो है issue of debentures for consideration other than cash.
इस टॉपिक के न्यूमेरिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। अब तो आपके सब्जेक्टिव एग्जाम्स हैं तो ऑब्वियसली आपके लिए ये और ज़्यादा अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे, हमें ध्यान से कवर करना होगा। इसमें दो केस हो सकते हैं। If company purchase an assets, company assets खरीद रही है तो अब एंट्री क्या होगी, हम एंट्री बनाएंगे सन्ड्री एसेट्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू में जिससे हमने खरीदा है उसका नाम, नाम दे रखा है तो वेरी गुड, नहीं दिया है तो आप वेंडर लिख दोगे, वेंडर्स अकाउंट। अब जैसे यहाँ पे हमने लैंड खरीदा होता तो land account debit, building plant furniture machine जो भी खरीदा वो डेबिट, टू में वेंडर्स। नरेशन लिख दोगे परचेज ऑफ एसेट्स। अब इसकी दूसरी एंट्री जो होती है वो हम बनाते हैं, यहाँ पे क्या है, अब उसको इफ सम अमाउंट पेड, ये तो हो गया एसेट्स खरीदा था। अब इसमें इफ सम अमाउंट पेड, अगर उनको हमने कुछ पैसे दे दिए हों, कई बार क्या होता है हमने एसेट्स खरीदा बदले में कुछ पैसे दे देंगे, पैसे देंगे तो एंट्री क्या बनाओगे आप, तो यहाँ पे करो वेंडर को दे रहे हो आप तो वेंडर हो जाएगा डेबिट, वेंडर्स अकाउंट डेबिट करोगे टू में आप जो दे रहे हो, कैश दे रहे हो तो टू कैश, चेक से पे कर रहे हो तो टू बैंक, अगर आपने बिल के थ्रू पेमेंट किया तो बीपी, ये एंट्रीज हो जाएगी, ठीक है, for payment of cash bank cheque जो भी है। अब इसके बाद एक तीसरी एंट्री होगी for issueofdebentures, issueofdebentures. अब हम उनको डिवेंचर्स इशू कर रहे हैं तो डिवेंचर्स इशू करेंगे तो यहाँ पे डिवेंचर्स हो सकते हैं वो पार पे, प्रीमियम पे, discount पे, तीनों पे हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो डिवेंचर्स इशू हुआ है वो तीन केस में हो सकता है। पहला केस एट पार पे अगर हम इशू करें इसे तो एंट्री हम बनाएंगे वेंडर को दे रहे हैं तो वेंडर्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा। टू में आप दे रहे हो तो यहाँ पे शेयर्स माने डिवेंचर्स आप दे रहे हैं तो टू में डिवेंचर, जो भी रेट होगा रेट लिख देना आप, उसके आगे डिवेंचर्स अकाउंट ये लिख दिया। अब मान लो यहाँ पे एट परसेंट है तो हम एट परसेंट लिख देना, सेवन परसेंट है सेवन परसेंट लिख दिया, रेट लिखना आपको आता है। ये तो हो गया पार पे। ऐसे अगर आप सपोज करो यहाँ प्रीमियम पे आपने दिया होता, सपोज हम वो भी ले लें, एट प्रीमियम पे अगर आप इशू कर रहे हो एट /premium पे अगर आप इशू करोगे तो यहाँ पे एंट्री हो जाएगी, वेंडर ऐसे डेबिट कर रहे हो तो वेंडर्स अकाउंट डेबिट हो गया, टू में डिवेंचर्स, डिवेंचर्स कर देंगे आप, और टू में यहीं पे आप क्या करोगे, सिक्योरिटी /premium रिजर्व कर दोगे, सिक्योरिटीज /premium रिजर्व, ये अकाउंट हो गया आपका, ठीक है। और यहीं पे अगर हम इसको discount पे इशू करें, वो भी हम कवर कर ही लेते हैं यहाँ पे। अगर हम एट discount इसको इशू कर रहे होते हैं, क्योंकि discount याद होगा आपको, मैंने बताया था कि discount का टॉपिक जो है शेयर्स के टाइम पे नहीं होता था, बट यहाँ पे है तो discount पे इशू होगा तो एंट्री बनाओगे आप, वेंडर को दे रहे हो तो वेंडर हो जाएगा डेबिट, वेंडर्स अकाउंट, उसका नाम हो तो नाम लिखिएगा, बता रखा आपको। अब यहीं पे discount on debentures, discount on issueofdebentures, ये भी डेबिट हो जाएगा। टू में आप क्या करेंगे, यहाँ पे डिबेंचर्स अकाउंट लिख देंगे। तो इतना तो आप समझ रहे हो एंट्रीज। इसके अंदर जो पैसे डालने के लिए, यहाँ पे तो नॉर्मल है, आप पैसे आराम से डाल दीजिएगा, और इनमें और इनमें आपको पैसे के लिए नंबर ऑफ डिबेंचर्स निकालने होते हैं। मैं वो भी फॉर्मूले आपको यहाँ लिख देता हूँ, वही सेम है, नंबर ऑफ डिबेंचर्स, ये निकालोगे तो इसका फॉर्मूला होता है नेट पेएबल अमाउंट अपॉन में वैल्यू ऑफ वन डिबेंचर्स। इसको ऐसे समझो आप कि सपोज करो हमने यहाँ पे 10 लाख रुपए का एसेट्स खरीदा था, तो हमने एसेट्स खरीदा, उसका नाम लिख दिया, मान लो लैंड खरीदा तो लैंड अकाउंट डेबिट, टू में हमने जिससे खरीदा एक्स वाई जेड लिमिटेड। अब मान लो हमने उसे 5 लाख रुपए पे कर दिया तो एक्स वाई जेड डेबिट हो गया, टू में अगर कैश दिए तो कैश, बैंक से दिए तो चेक से दिए हो तो बैंक, और बिल दिया तो बिल्स। अब जब यहाँ पे आओगे तो वेंडर टू 7% डिबेंचर 5 लाख रुपए, ये तो नॉर्मल है। यहाँ पे आओगे तो अब मान लो हमने उसे /premium पे इशू किया 25% /premium पे, तो वेंडर डेबिट टू में डिबेंचर टू में सिक्योरिटी /premium। अमाउंट कैसे निकालोगे, नेट पेबल अमाउंट हमने 10 लाख का था, 5 लाख पे कर दिए, तो 5 लाख अपॉन में एक डिबेंचर की वैल्यू, एक डिबेंचर कितने की, मान लो 100 का डिबेंचर है, मैंने कहा 25% /premium है, तो हंड्रेड प्लस पच्चीस, one twenty five, one twenty five से डिवाइड करोगे, जो आया वो आ गया आपका number of share, sorry debentures, four thousand आया। अब उस फोर थाउजेंड को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके डिवेंचर में लिखोगे, उसी फोर थाउजेंड को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करके सिक्योरिटी /premium में लिखोगे। अब सपोज करो यहाँ पे discount का टॉपिक है, तो यहाँ पे भी ऐसे नेट पेबल अमाउंट यही हो गया, वैल्यू ऑफ वन डिवेंचर जो होगा वो चेंज होगा। क्यों? अब मान लो हमने discount जो है ट्वेंटी परसेंट discount पे इशू किया, तो ट्वेंटी परसेंट discount हंड्रेड का डिवेंचर है, ट्वेंटी परसेंट उसमें से माइनस करोगे तो ट्वेंटी परसेंट यानी बीस रुपये माइनस हो गए, एट्टी का हुआ। अब एट्टी से डिवाइड करोगे तो यहाँ फिफ्टी फाइव लाख अपॉन में एट्टी जो आया उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा ये वाला discount का अमाउंट। वेंडर में तो सीधा पाँच लाख ही रह गया। यहाँ पे अब जैसे मान लो हमारे छः हज़ार आए तो छः हज़ार गुना बीस रुपये का डिवेंचर से वो डाल दिया। यहाँ पे डिवेंचर्स आए थे छः हज़ार तो छः हज़ार गुना सौ से मल्टीप्लाई हो गया, वो डाल दिया। मतलब जो भी वैल्यू आएगा जरूरी नहीं है वो सिक्स थाउजेंड हो। ये तो हो गया नॉर्मल। अब इसी में एक केस और है, वो हम समझ लें, if whole business is purchased. अब ये टॉपिक हमने शेयर्स के टाइम पे भी खरीद किया है कि अगर कंपनी है पूरा बिजनेस ही खरीद लेती है, तो अब आप समझो बिजनेस खरीदेगी तो सिर्फ एसेट्स तो आएगा नहीं, साथ में लायबिलिटीज भी आएंगी, तो हम एंट्री बनाएंगे। हमारी एंट्री जो होगी वो कुछ ऐसे होगी, सन्ड्री एसेट्स हैं तो सन्ड्री एसेट्स अकाउंट डेबिट हो गया। अब यहाँ पे क्या करोगे, टू में सन्ड्री लायबिलिटीज, ये तो होना ही है, तो सन्ड्री लायबिलिटीज। अब यहीं पे आप क्या करो, टू में वेंडर होगा, जितने में आपकी डील हो रही है, वेंडर्स अकाउंट, समझ रहे हो। तो जैसे land, building, plant, machine, furniture सारे डेबिट हो गए। अब बैंक लोन है, क्रेडिटर्स है, ये सब मॉर्गेज वगैरह है, वो क्रेडिट हो गया। टू में वेंडर, वेंडर का नाम डाल दिया। अब आप देखोगे अगर एसेट साइड के जो डेबिट साइड का जो पैसा है वो टोटल करो और क्रेडिट साइड के जो ये दो आइटम है इनको भी टोटल करो, अगर डिफरेंसेस एराइज होता है डेबिट साइड में, मान लो अगर इधर क्रेडिट ज़्यादा है, समझो फिर से लिख देता हूँ, क्रेडिट अगर ज़्यादा है और डेबिट साइड में कम है तो जो निकल के आएगा वो डिफरेंस जो होगा वो गुडविल कहलाएगा। ठीक है, समझ रहे हो। अब चलो गुडविल का कैसे होगा, चलो यहाँ पे अगर गुडविल बन रहा तो कैसे लिखेंगे, यहीं पे गुडविल लिख देंगे, गुडविल अकाउंट के नाम से। ये बैलेंसिंग फिगर है, बैलेंसिंग फिगर ये एराइज हो रहा, ठीक है, यहाँ पे ये डेबिट हो जाएगा। अगर सपोज करो इसका उल्टा हो, मैंने जो कहा आपको कि यहाँ पे जो होगा डिफरेंस निकालने के बाद सन्ड्री एसेट्स यानी डेबिट साइड ही ज़्यादा हुआ, अगर डेबिट ज़्यादा हो रहा है और क्रेडिट ही कम हो रहा है तो जो निकल के आएगा वो कैपिटल रिजर्व कहलाएगा। ठीक है, तो ये आप कैपिटल रिजर्व ले लेंगे, अब कैपिटल रिजर्व का कैसे होगा बेटा, तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा एसेट्स में ज़्यादा है, इधर कम हो रहा, तो हम यहाँ पे नीचे में लिख देंगे टू कैपिटल रिजर्व के नाम से। ये भी बैलेंसिंग फिगर एराइज होगा। बैलेंसिंग फिगर का मतलब कि अगर सपोज करो इस साइड जो पैसा जोड़ने पे मान लो बारह लाख रुपए आ रहा है, लायबिलिटीज दो लाख का है और एसेट्स जो है वो वेंडर जो है वो ग्यारह लाख का है, तो इधर कितना हो रहा है, इधर थर्टीन हो रहा है, इधर ट्वेल्व है, तो एक लाख रुपए गुडविल आ गया। समझ में आया? अब सपोज करो अगर इधर जो था वो वेंडर तो मान लो आठ लाख रुपए का डील हुआ है और ये वाला जो एसेट लायबिलिटीज है वो तीन लाख का है, यहाँ पे मैंने कहा एसेट्स बारह लाख का था, ट्वेल्व लाख तो एसेट्स है, थ्री और ये एट, इलेवन लाख ही हो रहा, तो एक लाख रुपए जो होगा वो कैपिटल रिजर्व राइज हो जाएगा। इसमें एक चीज़ और बता दूं कि ये और ये जो गुडविल है और ये जो कैपिटल रिजर्व है, इन दोनों में कोई एक आइटम राइज होगा। आप भी समझो, या तो एसेट्स डेबिट वाले ज़्यादा होंगे तो कैपिटल रिजर्व बन जाएगा, और अगर क्रेडिट साइड ज़्यादा होगा तो गुडविल बन जाएगा। आप आराम से कवर कर सकते हो, ठीक है। तो ये टॉपिक आप आराम से कीजिए, इनके एमसीक्यूज काफ़ी अच्छे अच्छे बनते हैं, इनसे जो वन मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे उनमें नंबर ऑफ डिबेंचर्स वगैरह निकालने के भी क्वेश्चंस बनते हैं, आप इनको भी प्रैक्टिस करो। अब हम आगे शुरू हो रहे हैं COLLATERAL SECURITIES के बारे में। हमारा टॉपिक है issue of debentures as collateral security. Collateral securities को समझने के लिए दो चीज़ें आप समझो। एक होता है हम जब लोन लेते हैं, लोन के बिहाफ में बैंक को हम दो तरह की सिक्योरिटीज देते हैं। एक होता है प्राइमरी सिक्योरिटीज और एक होता है COLLATERAL SECURITY। ये थ्योरीज में भी आपको अच्छी टॉपिक है। प्राइमरी सिक्योरिटीज क्या होता है, जब हम बैंक से लोन लेते हैं तो बदले में हमें अपने ज़मीन के कागज़ या प्लांट्स या मशीन वगैरह इनको एज अ मॉर्गेज रखना पड़ता है। That is called primary security, जहाँ फिजिकल एसेट्स को आप गिरवी के रूप में रख रहे होते हो। COLLATERAL SECURITY क्या होता है, जहाँ पे हम कोई फिजिकल एसेट्स नहीं देते हैं, हम बदले में उन्हें अपनी कंपनी का डिवेंचर्स दे देते हैं। अब अगर हम टाइम पे उनके पेमेंट नहीं करते तो कंपनी सॉरी बैंक जो होती है वो क्या करती है, उन डिवेंचर्स को ओपन मार्केट में बेचकर अपने पैसे रिकवर कर लेती है। तो that is called collateral security. अब इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना, डिवेंचर्स जितने भी इशू होते हैं वो तो इंटरेस्ट पे होते हैं, उसका रेट होता है, और बैंक लोन जो है वो भी एक इंटरेस्ट पे होता है। अब यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं होता कि हम डिवेंचर्स पे भी इंटरेस्ट देंगे और बैंक लोन पे भी इंटरेस्ट देंगे। एक्चुअली हम लोन्स जो लेते हैं उस सिर्फ लोन पे इंटरेस्ट देते हैं। जिस समय हम फेल कर जाएंगे उन्हें पे कर पाने में, उस समय में हमें डिवेंचर्स पे भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा, जब कंपनी जो सॉरी बैंक जो है उसे ओपन मार्केट में बेच लेगी। ठीक है, तो COLLATERAL SECURITY और प्राइमरी सिक्योरिटी, ये दो टॉपिक तो आपको क्लियर हो गया। अब हम इसके एंट्रीज को सीखें। जब COLLATERAL SECURITY होगा तो इसके दो ऑप्शंस बनेंगे बेटा। एक होगा फर्स्ट मेथड, जिसके तरीके से हम इसकी एंट्रीज को बनाते हैं, और एक होता है सेकेंड मेथड, इस तरीके से भी एंट्रीज बनाया जाता है। फर्स्ट मेथड में जब हम एंट्री बनाते हैं तो सिर्फ एक एंट्री बनाई जाती है, वो एंट्री होता है बैंक अकाउंट डेबिट। टू में आप क्या करोगे, बैंक लोन, यानी bank account debit to bank loan. चूंकि हमारे पास पैसा आया, बैंक ने लोन दिया है, तो बैंक हमारे हाथ में पैसा नहीं देता, वो हमारे अकाउंट में पैसे जमा करा देता है। तो अब वो हो गया बैंक टू बैंक लोन, ये हो गया। अब इसका इम्पैक्ट जो होता है वो सिर्फ हमारे बैलेंस शीट पे पड़ता है। बैलेंस शीट में अब देखो, बैलेंस शीट का फॉर्मेट तो आपको आता है, मैं आपको नोट टू अकाउंट डाल के बनाना सिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था कि एंट्री तो हमने कर ली, अब इसकी एक्सट्रैक्टेड बैलेंस शीट हम बनाते हैं। एक्सट्रैक्टेड बैलेंस शीट जो होता है उसमें हम क्या करेंगे, जो बैलेंस शीट का फॉर्मेट खींच लिया, ये पार्टिकुलर्स हो गया, नोट नंबर हो गया, करंट ईयर हो गया, प्रीवियस ईयर हो गया। अब इक्विटी एंड लायबिलिटीज़ का हेड हो जाएगा, इसमें नॉन करंट लायबिलिटीज़ लीजिएगा। नॉन करंट लायबिलिटीज़ में लॉन्ग टर्म बोरिंग्स जो प्रीवियस का अगर दे रखा है तो वो अमाउंट डाल दो, करंट ईयर का जो पैसा आएगा वो यहाँ पे लिखा जाएगा नोट नंबर वन। अब करंट ईयर का जो अमाउंट है इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें नोट्स टू अकाउंट्स बनाना होगा। इसमें क्या करोगे, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स, अगर पहले से कोई डिवेंचर्स है आपके पास, मान लो दस परसेंट डिवेंचर्स है, ठीक है, जो जितने का है, मान लो पाँच लाख रुपए का पहले से है, तो पाँच लाख रुपए ही आप बाहर दिखाओगे, ब्रैकेट में दिखा दोगे in addition debenture of rupees जितना आपने इशू किया, मान लो दो लाख रुपए का इशू किया, two lakh has been issued as collateral securities, ये हो गया। अब मान लो आपने लोन लिया था डेढ़ लाख रुपए का, तो वो बैंक लोन करके डेढ़ लाख रुपए अलग से दिखा दोगे। सॉरी, पाँच लाख पहले मैंने बताया, पाँच लाख वो था और डेढ़ लाख रुपए ये हो रहा, तो दोनों जोड़ के हमने साढ़े छः लाख रुपए इसमें दिखा दिए। प्रीवियस ईयर में सिर्फ पाँच लाख ही था, लोन की वजह से ये अमाउंट बढ़ जाएगा करंट ईयर का। समझ में आ रहा? आप आराम से कर लीजिएगा, इसमें ध्यान रखिएगा। अगर मान लो पहले से डिवेंचर नहीं है तो भी आपको डिवेंचर्स के साथ ब्रैकेट में दिखा दोगे इन एडिशन ऑफ डिवेंचर इतना है एज ए COLLATERAL SECURITY. जब लोन दिखाते हो तो लोन में भी दिखाओगे taken as collateral security of rupees इतना, ताकि आपको पता चले कि जो लोन लिया गया है इसके बदले में हमने कोई सिक्योरिटी दे रखा है। ये तो हो गया फर्स्ट मेथड। अब अगर हम सेकेंड मेथड में होते, सेकेंड मेथड यानी वो वाला, तो उस वाले मेथड में होंगे तो एंट्री जो होगी वो दो बन जाएगी। यहाँ पे एक एंट्री होगा, हम जब लोन लेंगे तो उसकी एंट्री, तो बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा। टू में आप क्या करोगे, यहाँ पे बैंक लोन अकाउंट कर दोगे आप, ठीक है। अब एक एंट्री यही वाला सेम हो गया जो लोन लेने की एंट्री हो गया। अब एक एंट्री यहाँ पे और बढ़ जाएगा, वो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा डिवेंचर्स के लिए, डिवेंचर्स, यहाँ पे सस्पेंस वर्ड लिखते हैं, डिवेंचर सस्पेंस अकाउंट हो जाएगा डेबिट। टू में जितने परसेंट डिवेंचर्स है वो डिवेंचर्स अकाउंट लिख दो।
ठीक है, तो ये वाला मेथड जो होता है इसमें दो एंट्री बनती है, इस वाले मेथड में सिर्फ एक एंट्री बनती है। अगर एग्जाम में आपको क्लियरली मेंशन है फर्स्ट मेथड से बनाना है या सेकंड से, तो आप जिससे बोला हो उससे बना लो। अगर कुछ नहीं कहा हो, अगर मान लो लेट आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है क्वेश्चंस में, तो आप क्या करोगे, जो सेकंड मेथड है इसी को प्रीफर करोगे। ठीक है, अब सेकंड मेथड जब बनाते हैं तो यहाँ पे भी सेम ऐसे ही बनेगा। ये वाला जो एक्सट्रैक्टेड बैलेंस शीट है ये तो सेम ही रह जाएगा, यही वाला बनेगा ऐसे ही। अमाउंट जो नोट टू अकाउंट बनाने का जो तरीका है ये थोड़ा सा बदल जाएगा। हम जो यहाँ पे लॉन्ग टर्म बोरिंग्स लिखते थे, इसको भी मैं आपको यहीं पे कर दूँ कि लॉन्ग टर्म बोरिंग्स जो हम बना रहे थे इसके लिए हम थोड़ा सा तरीका बदल देंगे। अब जैसे हमने long term borrowings, long term borrowings का जो हम यहाँ पे ये फॉर्मेट ये वाला जो दिखा रहे हैं, इसको हम देख रहे हैं कि इसको लिखने का तरीका, नीचे वाला बैंक वाला जो है लोन ये सेम ही रहेगा। यहाँ पे इसको लिखने का तरीका क्या हो जाएगा, तब आप लिखोगे डिबेंचर, जैसे जितने परसेंट डिबेंचर्स हैं वो डिबेंचर्स पूरा लिखिए, डिबेंचर्स, डिबेंचर्स के पैसे अंदर में लिखिए। ठीक है, इसमें से लेस कर दोगे आप डिबेंचर सस्पेंस के पैसे को, ये जो सस्पेंस वाले पैसे हैं इसको लेस करके आप ये पैसा बाहर में लीजिएगा। तो बैंक लोन का तो ऐसे दिखाइएगा, ब्रैकेट में फिर वैसे इन माने by COLLATERAL SECURITY of rupees जो भी जितने का COLLATERAL SECURITY है उतने पे दिया गया है वो आप दिखाओगे। चलो जैसे मैं अभी एग्जांपल आपको बता रहा था कि हमने 1.5 लाख रुपए का लोन लिया, तो बैंक टू बैंक लोन में तो 1.5 लाख रुपए हो जाएगा। जैसे मैंने आपको कहा मान लो 1.5 लाख रुपए, तो 1.5 और 1.5 लाख रुपए जो है वो आपके यहाँ पे आ गए। डिबेंचर सस्पेंस मैंने भी आपको जो एग्जांपल दिया था कि 2 लाख रुपए का हमने मान लो डिबेंचर से इशू किया, तो 2 लाख रुपए जो है इसमें आ गया, 2 लाख जो है इसमें भी आ गया। अब मैंने आपको क्या बताया था कि हमारा डिबेंचर जो है मान लो 5 लाख का पहले से आउटस्टैंडिंग था, तो 5 लाख रुपए हमने यहाँ लिख दिए, 5 लाख वो। अब 2 लाख का हमने डिबेंचर और इशू किया, तो अब जो हमारे डिबेंचर शो करेंगे वो 5 नहीं 7 लाख का आप शो करोगे, तो 7 लाख रुपए हमने यहाँ पे दिखा दिए, इसमें से सस्पेंस का 2 लाख रुपए माइनस हो गया, बाहर 5 लाख ही रहा। तो यानी इसमें भी पैसा 5 लाख ही था, इसमें भी 5 ही हुआ। बस लिखने का तरीका क्या था, इसमें आप ब्रैकेट में एडिशनल डिबेंचर्स को इंडिकेट करते हो, यहाँ पे डिबेंचर्स में ही आप डिबेंचर्स के पैसे जोड़ के सस्पेंस को घटाते हो, बस इतना। बैंक लोन सेम ऐसे 1.5 लाख रुपए यहाँ पे भी इंडिकेट कर दोगे 1.5, और ये जो बैलेंस शीट जो आएगा, इस बैलेंस शीट की अमाउंट सेम आएगी। यहाँ पे 6.5 है तो 6.5 हो जाएगा और प्रीवियस ईयर का 5 लाख था वो 5 लाख रहेगा। तो आप आराम से इस एग्जांपल्स को समझिए, मैं इसके practical क्वेश्चंस भी लिंक में डाल दूंगा, ठीक है, आप उनको भी ज़रूर से देखो और इस टॉपिक को कवर करो। ये थ्योरीज में भी कई boards में आए हुए हैं, Hbse में भी आया हुआ है, आप इनके थ्योरीज भी कवर कीजिएगा। ओके, हम शुरू करने जा रहे हैं। ये टॉपिक है accounting for issueofdebentures considering the terms and condition of redemption के बारे में। यानी हम जो डिवेंचर्स को इशू करते हैं, तो मैंने आपको बताया था कि डिवेंचर्स को इशू के लाइफ टाइम में ही हम उसके डिसाइड कर देते हैं कि डिवेंचर्स कितने समय में उसको रिडम्ड किया जाएगा। रिडम्पशन का मतलब मैंने आपको बताया था कि कंपनी अपने डिवेंचर होल्डर के पैसे उनको वापस कर रही है, that is called redemption of debentures. तो ये टॉपिक अब हम करने जा रहे हैं, इसी टॉपिक के बारे में हम आपसे डिस्कस करेंगे। चलो आज मैं आप लोगों से एक मज़े की बात करता हूँ। आप लोगों में से सबसे बेवकूफ़ कौन है? लेट अपने आप को सबसे बेवकूफ़ मान लो। चलो तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, अपने आप को जवाब देना कि आप उसका जवाब क्या देते हो। मैं आपसे कहता हूँ बेटा मुझे अभी 100 रुपये दे दो, मैं आपको कुछ समय के बाद 100 रुपये वापस कर दूंगा। आप कहोगे सर जान पहचान के हैं, अच्छे हैं, चलो दे दिया। मैं कहता हूँ बेटा मुझे आप 100 रुपये दे दो, मैं आप लोगों को 110 रुपये वापस कर दूंगा। आप तो और खुश होगे, 100 का 110 मिल रहा, दैट्स फैंटास्टिक, आप ले लोगे। मैं कहूँ कि बेटा एक काम करो, आप 100 रुपये मुझे अभी दो, मैं आपको 90 रुपये वापस कर दूंगा। आप कहोगे मूर्ख समझ रखा है क्या? मैंने तो कहा ही आपको कि आप अपने आप को मानो कि आप सबसे बेवकूफ़ हो, बट फिर भी आप दोगे नहीं। क्यों? आप कहोगे कि सर 10 रुपये का नुकसान हो रहा। तो ऐसे डिवेंचर में यही मेन कंडीशन है जो हमें समझना है। जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं इसमें दो केस हैं, एक है रिडेम्पशन एट पार और एक है redemption at premium. Redemption of debentures पूरा लिख देता हूँ, एट premium. तो अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एक redemption of debentures at par, चलो इसे पूरा ही लिख देता हूँ मैं आपको ताकि आप क्लियर हो। Redemption of debentures at par और उसमें हो गया redemption of debentures at premium. बोलोगे redemption of debentures at discount क्यों नहीं हुआ? तो अभी मैंने आपको बताया ना, आप भी तो नहीं करने को तैयार थे। यहाँ पे मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे 100 रुपये लिए और मैंने आपको 100 वापस किए, आपको समझ में आ रहा है। यहाँ मैंने आपसे 100 रुपये लिए और आपको 110 वापस किया तब भी आपको समझ में आ रहा है, बट मैं आगे क्या कहा था, मैं आपसे 100 लेता हूँ, 90 रिटर्न करूँगा, आप तैयार नहीं हुए थे, ये भी तैयार नहीं होंगे। तो बस दो ही केस है, डिबेंचर्स जो रिडम्पशन होगा एट पार पे और रिडम्पशन एट premium पे। चलो अब इसके डिफरेंट केसेस हैं, हम छः केस हैं टोटल, उनको एक एक करके स्टडी करेंगे। फर्स्ट केस है that is called issued at par redeemed at par, यानी कंपनी ने डिबेंचर्स को इशू भी किया पार पे और रिडम्पशन भी पार पे करेंगे। तो ये एंट्री हमने पहले कर रखा है, इसलिए आराम से आप कर लोगे। पहली एंट्री आप बनाते थे बैंक अकाउंट डेबिट, टू में करते थे debentures application and allotment account. दूसरी एंट्री आप करते थे debenture application and allotment debit कर दोगे, टू में डिबेंचर्स अकाउंट। तो ये एंट्री हमने पहले कर रखा है, वही सेम जैसे पार पे हम करते थे वो वाली एंट्री हो गई। अब एक दूसरी एंट्री है, दूसरा पहला केस तो ये हो गया, दूसरा केस चलो अब करते हैं। यहाँ पे है इशूड एट, चलो इसको लेते हैं, इशूड एट discount और रिडीम्ड एट पार। ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इशू कर रहे हैं discount पे और रिडीम्ड कर रहे हैं premium पे। तो इसकी एंट्री बनाएंगे बेटा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहली एंट्री सेम ये वाली बैंक अकाउंट डेबिट, टू में करोगे debentures application and allotment account. दूसरी एंट्री आप करोगे debentures application and allotment debit हो जाता, यहीं पे discount दे रहा हूँ तो discount on issueofdebentures, ये भी डेबिट हो जाएगा, अकाउंट है यहाँ पे टू में डिबेंचर्स अकाउंट। ठीक है, चलो मैं आपको इसको ना एक एक वैल्यूज़ के साथ क्लियर करूं तो आपको ज़्यादा आसानी से क्लियर होगा। जैसे सपोज करो यहाँ पे issued at par redeemed at par, यानी कंपनी ने मान लो सौ रुपये का डिबेंचर्स सौ रुपये ही वापस करने का प्रॉमिस कर रही है, तो इशू हुआ हंड्रेड का दोनों में हंड्रेड हंड्रेड दिखा दोगे आप, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, जो issued at discount redeemed at par बोल रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है, कंपनी आपको प्रॉमिस जो कर रही है वो ऐसे कर रही है। कंपनी कह रही है जी कि आपसे अभी हम इशू कर रहे हैं discount पे, हम आपको दे रहे हैं 98 पे बेच रहे हैं, वापस आपको 100 ही करेंगे, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो, बैंक में तो 98 आपको रिसीव्ड हो रहा है, 98 ही दिखाओगे। जब ये वाली एंट्री बनाओगे आप दूसरी वाली एंट्री, तो बैंक एप्लीकेशन में तो आपका 98 है, 98 दिखाओगे, दो रुपये का discount है वो दिखा दिया, डिवेंचर्स आपके 100 के हैं, 100 दिखा दिया, तो ये एंट्रीज हो जाएंगी। अब ऐसे एक तीसरा केस है जिसमें हम premium की बात करेंगे, चलो वो भी कर लें। यहाँ पे क्या होगा, issued at premium redeemed at par, यानी issued at premium redeemed at par का मतलब हमने बेचने समय में उसको महंगे कर से के बेचा। सपोज करो इसको ऐसे ले लेते हैं, हम 110 में बेच रहे हैं और वापस उन्हें कह रहे हैं कि हम 100 रुपये देंगे premium के साथ। तो चलो एंट्री बना लो आप। एंट्री कैसे बनाओगे, यहाँ पे एंट्री, पहली एंट्री वही सेम हो जाएगी, ये वाली entry, bank account debit to में debentures application and allotment account 110 110 ये आ गया। दूसरी एंट्री क्या बनाते हो आप, तो यहाँ पे दूसरी एंट्री जो हो जाएगी डिबेंचर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट, ये डेबिट कर दोगे। टू में आप क्या करोगे, टू में डिबेंचर्स, टू में यहाँ पे सिक्योरिटी premium रिजर्व 110, इसमें 100 रुपये का है, ये 10 रुपये का आपका premium है, इसको इंडिकेट कर दीजिए, ठीक है। तो ये अभी तीन केस हो गया। अब आप इसको पढ़ोगे कैसे, वैसे issued at par redeemed at par, issued at discount redeemed at par, issued at premium redeemed at par, तीन केसेस आपके आराम से कवर हो जाएंगे। अब हम इसके इधर वाले टॉपिक पे आते हैं। यहाँ पे क्या है, अब इसके जो केसेज होंगे वो थोड़े से चेंज है। यहाँ पे क्या है, रिडम्पशन premium पे होना है, तो इसके केस होंगे पहला, हम तीन कर चुके हैं, चौथे केस पे आ रहे हैं, issued at par redeemed at premium. अब यहाँ पे पहला केस हो गया कि कंपनी इश्यू कर रही है उसे पार पे, यानी बेच तो रही है 100 में, वापस करते समय उसे 105, 110 रुपये कुछ ऐसे देगी। तो चलो एंट्रीज हम सीख रहे हैं इसका। तो अब इसकी एंट्री जब बनाएंगे आप तो क्या बनेगा, पहली एंट्री तो सेम होती है बैंक, तो बैंक अकाउंट डेबिट कर दिया। टू में आप क्या करोगे बेटा, ये डी आर है, साफ साफ लिख दे रहा हूँ, डेबिट। टू में debenture application and allotment account, ठीक है। अब दूसरी एंट्री जब हम बनाते हैं तो दूसरी एंट्री हो जाएगी यहाँ पे debenture application and allotment account debit. जब डिबेंचर एप्लीकेशन अलॉटमेंट डेबिट होगी, यहाँ पे जरा सा केस थोड़ी सी मैं आपको क्लियर कर दूँ। ये कंपनी जो है डिबेंचर्स बेच तो रही है 100 में, वापस करने के समय बोल रही है कि 110 हम आपको वापस करेंगे, तो बैंक में तो 100 ही आ रहा, इसमें भी डिबेंचर एप्लीकेशन अलॉटमेंट भी 100 है। अब देखो डिबेंचर एप्लीकेशन अलॉटमेंट तो 100 होगा, ठीक है, लेकिन 10 रुपये का लॉस तो हमारा पहले से पता है। तो नियम क्या होता है, कॉन्सेप्ट ऑफ कंजर्वेटिज्म इलेवेंथ में पढ़ा है, उसमें हमने क्या पढ़ा है कि प्रोबेबल लॉस जो होता है, जो होने वाले लॉस है, जिसके एक्सपेक्टेशंस पहले से हैं, उनको हम जरूर इंडिकेट करते हैं। तो देखो हमारा नॉर्मल एंट्री तो ये बनना ही था, debenture application allotment account debit to में डिबेंचर्स अकाउंट, ये तो हम कर ही रहे थे। डिबेंचर 100 रुपीज़ का डिबेंचर था, 100 रुपीज़ जिसमें दिखाना था। अब मैंने जो कॉन्सेप्ट ऑफ कंजर्वेटिज्म की बात की उसके थ्रू क्या होगा, एक एंट्री हमारी बढ़ेगी। वो एंट्री क्या होगी, तो यहाँ पे लॉस हो रहा है हमें, लॉस ऑन इश्यू के नाम से ऑफ डिबेंचर्स, इसको भी आप यहाँ पे डेबिट करो। 10 रुपये का लॉस हो रहा है, क्यों? क्योंकि हमने 100 रुपये मांगे हैं, 110 वापस करने हैं हमें, तो loss on issueofdebentures ही होगा। और जो हम दे रहे हैं वो किस नाम से देंगे, तो वही रिडम्पशन के टाइम पे हमें premium देना है, तो इसको क्या लिखेंगे, premium on redemption of debentures, ठीक है। तो यहाँ पे 10 रुपये premium ऑन रिडम्पशन के नाम से ये भी क्रेडिट हो गया। ये आपका ट्रिक है, मतलब एक तरह से कहो कि इशू की एंट्री तो सबकी सेम है, रिडम्पशन वाले जो दूसरी सेकेंड एंट्री जब हम ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पे रिडम्पशन पे चूंकि हमें premium देना है तो उसे हमें इंडिकेट करना पड़ेगा। तो ऐसे ही हम जब थर्ड एंट्री बने, सॉरी फिफ्थ केस पे आते हैं, वो भी हम कर लें आपका। तो यहाँ पे क्या होगा, issued at discount, redeemed at premium, ठीक है। अब चलो इसको मान लो एक एग्जांपल से और लेते हैं आपको कि यानी हम यहाँ पे ले लो कि कंपनी ने इशू किया है 98 में, ठीक है, और वापस कर रही है 110। तो देखो ये वाली एंट्री तो सेम बनेगी, पहली एंट्री आप बनाओगे bank account debit to debenture application and allotment account. मैं ए एंड ए लिख रहा हूँ, आप पढ़ लोगे, ठीक है। और 98 रुपीज़ क्या है, 98 इसमें शो कर दिया, 98 इसमें शो कर दिया, ये एंट्री तो नॉर्मल बन गई। अब दूसरी जब एंट्री हम बनाएंगे तो दूसरी एंट्री में क्या होगा, ऐसे फिर वैसे debenture application and allotment, A and A लिख रहा हूँ, ठीक है, अकाउंट डेबिट हो गया। लॉस भी हमें इंडिकेट करना है तो लॉस को भी हम इंडिकेट करेंगे, loss on issueofdebentures, ये भी हो गया डेबिट। टू में हमारा क्या होना है, डिवेंचर्स होना है, तो टू में डिवेंचर्स अकाउंट, और टू में हमें क्या करना है, सिक्योरिटी जो premium हमें देना है वो लिखेंगे, तो premium on redemption of debentures, ये मैं शॉर्ट में लिखा हूँ, अब फुल फुल लिखो, premium on redemption of debentures. अब पैसे कैसे डालोगे ये देखो, तो डिवेंचर एप्लीकेशन अलॉटमेंट में तो 98 मिला था, 98 ही लिखेंगे। डिवेंचर्स हमारा 100 का है, तो 2 रुपये का लॉस तो हमें यहाँ हुआ, और रिडम्पशन के टाइम पे हम उसे 110 दे रहे हैं, तो वहाँ पे भी हमें 10 रुपये का लॉस हुआ, तो 10 और 2 12 रुपये का लॉस हो गया। तो आप यहाँ पे loss on issueofdebentures में 12 लिखिएगा, रिडम्पशन के टाइम पे 10 लिखिएगा। ये आपका केसेस कंप्लीट हो गया। समझ में आ रहा है आपको? अब एक लास्ट केस है, मैं वो भी करा देता हूँ आपको। तो मैं इधर इरेज कर दूँ, I hope आप लोगों ने नोट डाउन तो कर ही लिया है, ठीक है। तो मैं इस साइड के देखो हमने 5 केसेस कर लिए, 1 2 3 4 5। आर वाले के 3 केसेस, रिडम्पशन जो premium के हैं उनके भी 3 केस होंगे, तो एक केस और हमें करना है, वो हम यहाँ पे कवर कर देते हैं। अब ये लास्ट केस जो है 6 है आपका, वो 6 भी अब हम कवर कर लेते हैं। 6 में क्या है, issued at premium and redeemed at premium, यानी कंपनी यहाँ इशू भी premium पे कर रही है और रिडम्पशन भी premium पे हो रहा है। यानी एक तरह से कहो कि कंपनी जो है जब बेच रही है तो कंपनी मान लो इसको ऐसा समझो, कंपनी बेचते समय 106 में बेच रही है और वापस करते समय प्रॉमिस कर रही है कि हम 110 आपको वापस कर देंगे। यानी अभी भी 6 रुपये का premium है, वापस करते समय भी 10 रुपये का premium है। चलो एंट्री बनाते हैं। तो पहले एंट्री हो जाएगी जो इसका पहला है bank तो बैंक अकाउंट डेबिट करोगे। टू में आप करते हो debentures application and allotment account, तो यहाँ पे तो आपको 106 मिल रहा है, तो 106 आपने इंडिकेट कर दिया। जब दूसरी एंट्री बनाते हैं तो दूसरी एंट्री याद करो हम क्या करते हैं। नॉर्मली हमारा एंट्री होता है डिवेंचर्स एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट, ये तो आप डेबिट करते हो। अब टू में आप क्या करते हो यहाँ पे याद करो तो, तो टू में आप करते थे डिवेंचर्स और टू में यहीं पे सिक्योरिटी premium है, तो S P R security premium reserve जो है आपका ये होता था। अब डिवेंचर्स में आप क्या शो करते थे, 106 जो है डिवेंचर एप्लीकेशन अलॉटमेंट, डिवेंचर 100 का था, 6 रुपीज़ का आपका सिक्योरिटी premium रिजर्व था। ये तो हुआ, लेकिन मैं आपको क्या कर रहा हूँ, रिडम्पशन के टाइम में हमें 110 देना है, तो 10 रुपये का लॉस होना है, उसको भी इंडिकेट करोगे यहाँ पे, तो loss on issue of, loss on issue of debentures account कर दीजिएगा यहाँ पे डेबिट। यहाँ 10 रुपये का लॉस हुआ वो, अब वो जो लॉस है वो नीचे में आता है क्रेडिट में, मैंने आपको बताया, तो इसका नाम मैंने आपको बताया था कि हम क्या लिखते हैं, premium on redemption of debentures, premium on redemption of debentures 10 रुपये। अब आप बोल सकते हो कि सर इस सिक्योरिटी premium में और premium ऑन रिडम्पशन को एक साथ कर दो, जैसे यहाँ पे लॉस को आपने एक साथ कर दिया था। नहीं, इसको ध्यान रखिए, सिक्योरिटी premium रिजर्व जो है ये हमें मिला है premium, ठीक है, और जो premium on redemption of debenture है दैट्स हम पे करेंगे उन्हें premium, दैट्स, तो ये हमारे लिए एक लायबिलिटीज़ की तरह ट्रीट होगा और ये भी ऐसे रिजर्व का ही पार्ट है, लेकिन हम इसका यूटिलाइजेशन अलग करते हैं। तो आई होप ये सब के सब टॉपिक आपसे हो गए हैं। मैं इनके कुछ एग्जांपल्स भी आपको कवर करा दूंगा, बस इसमें ये ध्यान रखना है अमाउंट से मैंने आपको बताया, अब इसमें नंबर ऑफ डिवेंचर्स दे रखे होंगे, मान लो 10 शेयर्स डिवेंचर्स हैं तो 10 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, 100 है तो 100 से मल्टीप्लाई होगा। अमाउंट लिखने का तरीका यही रहेगा, ठीक है। मैं इसके एक आध दो एग्जांपल्स भी आपको कर दूंगा, उसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। हमने issueofdebentures की टॉपिक में last condition of redemption of debentures का टॉपिक किया था, अब उसके आगे की टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं Interest on Debentures के बारे में। जो डिवेंचर्स होते हैं नॉर्मली वो एक प्रिस्क्राइब्ड रेट पे फिक्स इंटरेस्ट देते हैं। अपने डिवेंचर्स का नाम जब भी पढ़ा है तो आपने ध्यान दिया होगा 9% डिवेंचर, 10% डिवेंचर या 13% डिवेंचर, इस टाइप से ये वर्ड लिखे होते हैं। 9, 10 या 13%, जैसे मैंने कहा आपको एक 9% डिवेंचर्स लिखा हुआ है, तो 9% डिवेंचर्स का मतलब हो गया कि डिवेंचर पे 9% जो है इंटरेस्ट अलाउड है। या मान लो आपने देखा होगा 13% डिवेंचर, इस टाइप से नाम लिखा होता है। तो अब जब हम 13% डिवेंचर यानी उसका इंटरेस्ट का रेट जो है 13% प्रिस्क्राइब्ड है। अब चलो इसके बारे में हम थोड़ी थोड़ी बातें समझ लें। पहला है यूजुअली पेड हाफ ईयरली, यानी जो Interest on Debentures होता है नॉर्मली साल में नहीं हाफ ईयरली दी जाती हैं। कंपनी इनको नॉर्मली थर्टीथ ऑफ सितंबर और थर्टी फर्स्ट मार्च को दिया करती है। दूसरा, it is charge on profit, यानी जो इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स है वो नॉर्मली चार्ज ऑन प्रॉफिट होता है। चार्ज ऑन प्रॉफिट के बारे में और एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट हमने पार्टनरशिप टॉपिक में बड़े ध्यान से पढ़ा है। चार्ज ऑन प्रॉफिट का मतलब means interest will be paid even if firm has loss, यानी फर्म को चाहे लॉस हो जाए तब भी इंटरेस्ट जो है वो दिया जाएगा। तो यानी चार्ज ऑन प्रॉफिट है, चाहे फर्म को फ़ायदा हो चाहे नुकसान हो, इंटरेस्ट देना ही देना है। Rate of interest is prefix on debentures. Prefix वही जो आगे में हमने वर्ड्स लिख दिया, ये थर्टीन परसेंट नाइन परसेंट जो है ये बताता है कि इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स का जो रेट है वो क्या होगा। पहले से ये प्री डिसाइड होता है, that's why prefix word use किया जा रहा है जो पहले उसके आगे लगा हुआ है। आगे, as per income tax act company is required to deduct income tax at prescribed rate from gross amount of interest, यानी जो इंटरेस्ट का जो ग्रॉस अमाउंट है उस पर एक निश्चित रेट से, यानी जो प्रिस्क्राइब्ड रेट उस समय में गवर्नमेंट के इनकम टैक्स रेट के हिसाब, सॉरी इनकम टैक्स एक्ट के तहत चल रहा हो, उस रेट के तहत आपको कैलकुलेट करना या इंटरेस्ट मैंडेटरी होता है। अब चलो इसके अकाउंटिंग ट्रीटमेंट को हम सीखते हैं कि इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है, यानी उसकी एंट्रीज वगैरह हम कैसे बनाते हैं। लेट्स इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स के जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होते हैं वो दो तरीके के हो सकते हैं। एक interest accrued and due. Accrued का मतलब जो अर्जित किया जा चुका है, खर्च माने जो एक्रू हो चुका है बट अभी दिया नहीं गया है। जैसे सपोज करो एक एग्जांपल से देता हूँ, ये कंपनी है हाफ ईयरली इंटरेस्ट पे करती है, तो हाफ ईयरली जो इंटरेस्ट है वो देती है एक तीस जून को, और दूसरा जो वो पे करती है वो पे करती है मान लो थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को। अब इंटरेस्ट जो है वो दो बार साल में पे होता है, एक तीस जून को और एक इकतीस दिसंबर को, लेकिन कंपनी जो है इनको अभी तक पे नहीं की है। तो अब जिस डेट को जब बैलेंस शीट तैयार किया जा रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च को, इस डेट तक हमने ये वाला जो इंटरेस्ट था ये अभी हमने पे नहीं किया है, तो इसी को हम कहते हैं interest accrued and due. Accrued and due का मतलब यानी कंपनी ने इंटरेस्ट का तो पेमेंट करना था बट कंपनी ने अभी तक उसका पेमेंट दिया नहीं है। तो ये इकतीस मार्च को जब हम दिखाएंगे तो इसे हम करंट लायबिलिटीज़ के हेड में इंटरेस्ट एक्रूड एंड ड्यू के नाम से दिखाएंगे। अब दूसरा है interest accrued but not due. Accrued but not due का मतलब क्या होता है कि अब जैसे इसी में सेम केस को आप समझो कि डेट जो है वो हाफ ईयरली ही पे होना है, थर्टी ऑफ जून को हम पे कर रहे हैं और थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को पे करते हैं। ये दो डेट हैं जिसमें हम इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, लेकिन अकाउंट हम क्लोज कब कर रहे हैं, इकतीस मार्च को। तो आप जरा सा इस बीच के डेट को ध्यान रखो, यानी ये जो थ्री मंथ्स वाला जो आपका पीरियड है, थ्री मंथ्स का पीरियड कौन सा, जो फर्स्ट ऑफ जनवरी से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च जो अकाउंट क्लोजिंग का डेट है, इस बीच के जो पीरियड का इंटरेस्ट होता है, this is called interest accrued but not due. यानी एक बार फिर से आप समझो, यहाँ पे क्या है, इकतीस दिसंबर को इंटरेस्ट देना था सिक्स मंथ का, हमने अकाउंट क्लोज किया है इकतीस मार्च को, लेकिन अब तक इनके इंटरेस्ट पे नहीं किए हैं हमने, जो ड्यू हो चुका था, तो इसको लिखेंगे एक्रूड एंड ड्यू। और अब यहाँ पे समझो, यहाँ पे इकतीस दिसंबर वाला इंटरेस्ट तो दिया जा चुका, बट अब हम अकाउंट तो मार्च में क्लोज कर रहे हैं, तो तीन महीना तो हमने ये भी यूज़ कर लिया ना उनके पैसे को, तो इस थ्री मंथ्स के भी ब्याज का मतलब इंटरेस्ट जो है वो हम पे बनता है। ये जो थ्री मंथ्स का जो इंटरेस्ट है ये एक्रूड तो हो चुका है लेकिन ड्यू नहीं हुआ है। ड्यू क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ड्यू डेट जो है हमारा थर्टीन्थ ऑफ जून आता है, तो हम ड्यू डेट को पेमेंट करेंगे। तो ये दोनों केस में ये ध्यान रखिएगा कि इन्हें हम करंट लायबिलिटीज़ के हेड में दिखाते हैं, जो बैलेंस शीट जब हम बनाएंगे तो। चलो अब जर्नल एंट्री बनाने में आपको सिखाता हूँ। तो चलो अब जब हम इसकी एंट्रीज बनाते हैं इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स का, तो उसकी एंट्रीज हम कैसे बनाते हैं इसको अब हम देखते हैं। इंटरेस्ट, अब इसमें पहला होगा एंट्री जो हम बना रहे हैं, when interest due and TDS deducted, यानी इंटरेस्ट को ड्यू किया गया और टीडीएस को काटा गया। मैंने आपको बताया था कि इंटरेस्ट जो है इनकम टैक्स एक्ट के तहत it is mandatory to deduct tax deduction at source. TDS tax deduction at source होता है, यानी जिस समय में इंटरेस्ट ड्यू हो रहा है तो ग्रॉस अमाउंट पे टैक्स काटना मैंडेटरी होता है सभी कंपनियों के लिए। तो अब यहाँ पे एंट्री हम बनाते हैं interest on debentures account debit to में डिवेंचर होल्डर टू में टीडीएस पेबल, यानी इंटरेस्ट ऑन डिवेंचर्स तो यही होगा, जैसे सपोज करो मान लो नाइन परसेंट डिवेंचर है दस लाख रुपए के, ठीक है, और टैक्स का रेट जो है वो टीडीएस का रेट जो है सपोज करो हमने मान लिया वो दस परसेंट है। तो चलो मैं आपको एक वैल्यू से सिखाता हूँ। दस लाख का नौ परसेंट कितना होता है, नब्बे हज़ार हो रहा। अब नब्बे हज़ार रुपये का जो पेबल होगा सिक्स मंथ के लिए, अगर हम मान लेते हैं, अभी मैं मानता हूँ सिक्स नहीं है पूरे फुल ईयर का, तो नाइन्टी थाउजेंड जो होगा इंटरेस्ट ऑन डिवेंचर्स में आप दिखा रहे हो नाइन्टी थाउजेंड, चलो नाइन्टी के लिख देता हूँ मैं आपको, ठीक है। अब टीडीएस कितना है, टेन परसेंट, तो नाइन्टी थाउजेंड का जो टीडीएस बनेगा वो कितना बनेगा, टेन परसेंट लोगे तो अब कितना आएगा बेटा, ये आएगा नाइन के, नाइन थाउजेंड। और जो एट नाइन्टी परसेंट बचेगा, यानी नाइन्टी थाउजेंड में से नाइन थाउजेंड माइनस करने के बाद जो एटी वन थाउजेंड बचेगा, इसको हम क्या करेंगे, डिवेंचर होल्डर में शो कर देंगे। तो एंट्री हो गई हमारी interest on debenture account debit to debenture holder to में टीडीएस पेबल। अब इंटरेस्ट जब पेड किया जाएगा डिवेंचर होल्डर को तो हम एंट्री बनाएंगे डिवेंचर होल्डर टू बैंक, ये एटी वन थाउजेंड जो है वो आप डिवेंचर होल्डर को पे कर रहे हो, इसकी एंट्री बन गई। अब जब टीडीएस पेड करेंगे तो यहाँ पे एक बात देखो फिर से, कि ये तो हो गया फर्स्ट एंट्री ऊपर, फिर ये हो गया आपका सेकेंड एंट्री जहां हमने डिवेंचर होल्डर को पे कर दिया। अब हम जब टीडीएस को पेड करेंगे तो गवर्नमेंट को भी तो पे करना है, तो जो हमने गवर्नमेंट के बिहाफ पे ये 9000 कलेक्ट किया था वो पे करेंगे। टीडीएस पेएबल डेबिट हो जाएगा 9000, टू में क्या हो जाएगा बैंक। मैंने आपको एक एग्जांपल से ये क्लियर कर दिया। और एट द एंड क्या होगा, जो ये प्रॉफिट का जो सॉरी इंटरेस्ट का जो पैसा है, इस पूरे पैसे को हम क्या करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर देंगे। तो वहाँ पे हम लिखेंगे स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल। ये जो फोर्थ एंट्री हो गई आपकी, जो इंटरेस्ट ऑन डिवेंचर्स को हम ट्रांसफर कर रहे हैं स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में, तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल डेबिट हो गया कितने का, 90,000 का जो है आपका इंटरेस्ट है, टू में इंटरेस्ट ऑन डिवेंचर्स के नाम से 90,000 ये शो कर दोगे। अगर यही अब इसको मैं सपोज करूँ, मैंने आपको कहा कि हाफ ईयरली नॉर्मली ये पेएबल होता है, तो यहाँ पे कितना होता, 45 होता। अब ये कितना हो जाता, 40,500 हो जाता, ये 4,500 हो जाता। फिर ऐसे यहाँ पे आप 40,500 इसमें दिखाते, इसमें 4,500 वो दिखाते, और फिर यहाँ पे सेकंड में मतलब जैसे ये 30 जून को हुआ, फिर हम दोबारा पे करेंगे दिसंबर में, वो वाली एंट्री बनाएंगे, फिर एट द एंड 90,000 जो होगा आपका वो ट्रांसफर होगा। क्योंकि हाफ ईयरली है तो यहाँ दो तीन केस में तो हाफ ईयरली दिखाओगे, लेकिन जो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में ट्रांसफर होता है वो एनुअल मोड में ही ट्रांसफर किया जाता है। दैट्स वाई हम वैसे करके दिखाएंगे। तो आपको ये एंट्री समझ में आ रही है, इस टाइप का क्वेश्चन है, आप क्वेश्चंस करके देखिए। कोई डाउट होता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से अपने डाउट्स को आप इंडिकेट करेंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं writing off discount loss on issueofdebentures, यानी हमें जो discount या लॉस राइट ऑफ करते हैं उसके बारे में अभी हमें सीखना है। थ्योरीज कराते समय बताया था कि it is mandatory to write off all losses related to debentures before it redeemed, यानी डिवेंचर्स को रिडीम्ड करने से पहले यह मैंडेटरी होता है, यह ज़रूरी होता है कि उससे रिलेटेड जितने भी लॉसेज हैं उनको ख़त्म किया जाए, राइट ऑफ किया जाए। तो उसी चीज़ को अभी हम सीखेंगे कि discount ऑन डिवेंचर्स है या loss on issueofdebentures है, तो उसको हम कैसे राइट ऑफ करते हैं। चलो, तो इसमें पहले थोड़ी सी थ्योरीज हम इसका कवर कर लें, जो कुछ पॉइंट्स हैं जो इंपॉर्टेंट रखेंगे। पहला है discount या loss on issueofdebenture जो है वो एक कैपिटल लॉस है। तो discount या loss on issueofdebenture is a capital loss, so it must be written off before debentures are redeemed, यानी डिवेंचर्स को रिडीम्ड करने से पहले इसको राइट ऑफ करना मैंडेटरी है, कंपलसरी है, किया जाना है। अब इसमें दूसरा चीज़ है सेक्शन 52 जो है कंपनी एक्ट 2013 का, ये हमें अलाउड करता है कि हम यूटिलाइज कर सकें सिक्योरिटी premium को राइट ऑफ करने के लिए discount on issueofdebentures को या loss on issueofdebentures को। यानी loss on issueofdebentures या discount on issueofdebentures है उसको राइट ऑफ करने के लिए हम सिक्योरिटी premium रिजर्व का यूज़ कर सकते हैं। ये हमें कौन अलाउड कर रहा है, तो कंपनी एक्ट 2013 का सेक्शन 52 जो है वो हमें यह अलाउड करता है। तीसरी चीज़, until it is written off, यानी जो discount या loss on issueofdebentures है, ये जब तक रिटर्न ऑफ नहीं हो जाता, नहीं इसको हम राइट ऑफ कर देते हैं, it is required to shown as unamortised expenses on asset side of balance sheet. यानी हम जब तक इसको राइट ऑफ नहीं कर लेते उन सालों तक हम क्या करेंगे, इसको बैलेंस शीट के एसेट साइड में हम दिखाते हैं कहाँ पे, एमोर्टाइज्ड एक्सपेंसेस के नाम से। क्लियर है? तो आप ये तीन थ्योरीज को अपने दिमाग में रखिए। अब हम क्वेश्चंस को करते हैं कि issue loss, sorry loss on issueofdebentures है या जो discount on issueofdebentures है, इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम कैसे करते हैं। चलो लेट्स स्टार्ट। हाँ, तो अब हम कर रहे हैं कि जो writing of discount loss on issueofdebentures, इसकी एंट्रीज अकाउंटिंग ट्रीटमेंट को अब हम सीखने वाले हैं। तो इसके अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में क्या है, तो इसकी एंट्री हम नॉर्मली बनाते हैं statement of P and L account debit कर देते हैं। टू में आप क्या करते हो, discount या loss on issueofdebentures, ये टर्म्स लगाते हैं। यानी नॉर्मल हमारी एंट्री जो होती है statement of profit and loss account debit, to में discount या loss on issueofdebentures. अब यहाँ पे एक चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान दो कि एक्चुअली discount को जो राइट ऑफ करने या लॉस को जो राइट ऑफ करने का तरीका है वो दो ऑप्शन है हमारे पास, यानी टू ऑप्शंस है। तो यहाँ पे क्या है, discount या loss on issueofdebentures can be written off by this two options. हमारे पास दो ऑप्शन है या दो मेथड है जिसके थ्रू हम discount को राइट ऑफ कर सकते हैं। एक ऑप्शन है क्या कि it may be written off in the first year itself, यानी जिस साल हमने डिबेंचर्स को इशू किया उसी साल हम राइट ऑफ कर लेते हैं अपने लॉसेस को या discount को। दूसरा ऑप्शन होता है कि it may be written off during the life of the debentures, यानी जो डिबेंचर्स का लाइफ है, जितने साल तक हम डिबेंचर्स को रख रहे हैं अपने पास, उतने सालों में हम धीरे धीरे करके उनको राइट ऑफ करेंगे। तो हमारे पास ये दो ऑप्शन है। हम पहले वाले ऑप्शंस को देखते हैं। ये वाले ऑप्शंस के लिए आपको मैंने बताया कि हमारे पास स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल ये यूज़ करने का ऑप्शन तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास दो चीज़ें और हैं। मैंने आपको बताया सिक्योरिटी premium को हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं, साथ ही साथ हमारे पास अगर कोई कैपिटल रिजर्व दे रखा हो तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम जो एंट्री बनाएंगे, अगर इस वाले केस में हम चल रहे हैं तो हमारे पास अगर कैपिटल रिजर्व है तो हम एंट्री बनाएंगे कैपिटल रिजर्व अकाउंट डेबिट कर देंगे। अगर इससे हमारा काम पूरा हो जाता है, सपोज करो हमें जो discount राइट ऑफ करने हैं वो दो लाख रुपए राइट ऑफ करने हैं, अब हमारे पास रिजर्व में पूरे दो लाख हैं तो हम सिर्फ रिजर्व से पूरा कर लेंगे। तो अब एंट्री जो बनेगा हमारा टू में क्या हो गया, discount या जो लॉस ऑन इश्यू है, loss on issueofdebentures, ये नॉर्मल एंट्री हमने बना लिया जो मैंने आपको शो किया। मैंने जानबूझ के यहाँ गैप छोड़ा है क्योंकि अगर हमारे पास पैसे की दिक्कत होती है तो हमारे पास और क्या ऑप्शन है वो यूज़ करके आपको दिखाएंगे। तो नॉर्मल में डिस जो कैपिटल रिजर्व डेबिट टू में discount या loss on issueofdebenture, अगर दो लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है, दो लाख हमारे रिजर्व में है, हम यूज़ कर लेंगे। अब सपोज करो कि हमारे रिजर्व में दो लाख रुपए की ज़रूरत तो है, सॉरी discount के लिए हमें दो लाख रुपए की ज़रूरत तो है, बट हमारे पास रिजर्व में दो लाख रुपए पूरे ना हो, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे अब सिक्योरिटी premium रिजर्व जो है उसको भी यहीं पे डेबिट कर देंगे, सिक्योरिटी premium रिजर्व, इसको भी आप डेबिट कर लोगे, क्योंकि आपको बताया है कि हमें इंडियन कंपनी एक्ट जो 2013 है उसके सेक्शन 52 में ये ऑफर है कि हम चाहें तो सिक्योरिटी premium रिजर्व के पैसे को भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर सिक्योरिटी premium रिजर्व से हमारे पैसे, मतलब कैपिटल रिजर्व से हमारे पैसे पूरे नहीं हो रहे हैं, तो हम सिक्योरिटी premium रिजर्व से उस पैसे को यूटिलाइज कर लेंगे। अगर सपोज करो उसके बाद भी हमारे पास पैसे कम हो जाएं तो हम क्या करेंगे, चलो जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा था अभी कि हमारे पास discount के लिए 2 लाख रुपए चाहिए, हमारे पास 2 लाख रुपए इसमें थे, तब तो 2 लाख इसकी बना दिए, सिक्योरिटी premium की एंट्री की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। बट सपोज करो मैंने कहा 2 लाख रुपए हैं, हमारे पास जो है कैपिटल रिजर्व में मात्र one lakh twenty one point two lakh rupees है, तो हम क्या करेंगे, पॉइंट एट जो है अस्सी जो हज़ार है वो हम क्या करेंगे इसमें से ले लेंगे, किसमें से, सिक्योरिटी premium रिजर्व में से। अब लेकिन एक तीसरा केस भी सोचो कि सपोज करो कि हमें 2 लाख की ज़रूरत थी, यहाँ पे ये क्या है 1 लाख इसके पास है और पॉइंट एट लाख जो है हमारे पास सिक्योरिटी premium रिजर्व है, यानी देखो 1,80,000 का इंतजाम हो गया, हमें तो 2 लाख चाहिए, तो हम क्या करेंगे बाकी के पैसे के लिए हम स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल को यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे हम statement of profit and loss के नाम से आप दिखा दीजिएगा, ये भी डेबिट कर दीजिए। ये जो आपका पॉइंट टू लाख है यानी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ जो आपको रिड्यूस हो रहे हैं वो आप स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से यूज़ करोगे। That means आप एक बार फिर से समझो, हमें राइट ऑफ करना है सेम ईयर में जिस साल हम discount को कर रहे हैं, तो अगर हमारे पास कैपिटल रिजर्व में पैसे हैं तो कैपिटल रिजर्व से निकलेगा, अगर उससे पैसे पूरे नहीं हो देन फिर हम सिक्योरिटी premium को यूटिलाइज करेंगे। अगर सिक्योरिटी premium रिजर्व में भी पैसे ना हो देन फिर हम स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल को यूज़ करेंगे। समझ में आया, क्लियर। और इसके हिसाब से अपोजिट में आपका टू discount ऑन discount या loss on issueofdebentures, ये आपकी एंट्री बन गई कंप्लीट, ठीक है। तो आप ये एंट्रीज बनाइएगा, कवर कीजिए क्वेश्चंस, आपसे आसानी से क्वेश्चंस हो जाएंगे इस टॉपिक के, ठीक है। हम अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं कि अगर discount को जो है या हम पूरे डिबेंचर्स के जो लाइफ स्पान है, टेन्योर है, उसके पूरे पीरियड को हम यूज़ करके अगर राइट ऑफ कर रहे हैं तो कैसे करेंगे, आओ चलिए। तो अब इसका जो सेकंड केस है क्या, it may be written off during the life of debentures. तो यहाँ पे भी हमारे पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, यानी हम दो तरीके से इसको राइट ऑफ कर सकते हैं। एक केस क्या होगा, if equal amount write off each year. इसका पहचान ध्यान रखना कि if equal amount write off each year, ऐसा कह के बोलता नहीं है, इसको पहचानेंगे कैसे कि ये वाला मेथड यूज हो रहा है, तो भाई if lump sum payment, if debenture, if debenture is redeemable after a fix time. Question में ऐसा कह रखा हो कि डिवेंचर जो है एक फिक्स टाइम के बाद रिडीमेबल है। फिक्स टाइम जैसे मान लो पाँच साल छः साल ऐसे करके दी, उसके बाद डिवेंचर्स रिडीमेबल है, तो ये वाला पहचान हो गया कि इक्वल अमाउंट राइट ऑफ होना है। अब इसका दूसरा केस भी हो सकता है, तो इसका दूसरा केस हो सकता है कि if proportionate amount write off each year, यानी हर एक साल एक अनुपातिक पैसे को राइट ऑफ किया जाता है। इसका पहचान जैसे आपने बताया क्या मैंने आपको कि इसका पहचान है if debenture is redeemable after fix time, एक फिक्स टाइम के बाद डिवेंचर्स का रिडीमेबल है। इसका पहचान ऐसे ही आप रिकॉग्नाइज करोगे, if debenture is redeemed in instalment, अगर डिवेंचर को हम इंस्टॉलमेंट में रिडीम्ड कर रहे हो तो वो वाला मेथड लगेगा। फिर से ध्यान से समझो, अगर डिवेंचर्स को एक फिक्स पीरियड के बाद हम राइट ऑफ रिडीम्ड कर रहे हैं तो ये वाला मेथड, और अगर डिवेंचर्स को हम इंस्टॉलमेंट में पे कर रहे हैं तो प्रोपोर्शनेट वाला मेथड। चलो अब एक एक करके हम इन दोनों मेथड्स को सीखते हैं कि कैसे करेंगे, और इनमें हम discount ऑन जो या राइट ऑफ करने का जो लॉस है उसका अकाउंट हम कैसे बनाते हैं वो भी हम सीखेंगे। चलो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि सपोज करो, इसमें एग्जांपल लेते हैं हम कि ten percent debenture of rupees ten lakh issued at six percent discount, redeemable after five years. ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, टेन परसेंट डिवेंचर है दस लाख रुपए का, छः परसेंट discount पे इसको इश्यू किया गया है। अब आपसे बोला ये रिडीमेबल है आफ्टर फाइव इयर्स, पाँच साल के बाद इसके पैसे वापस करने हैं। तो चलो इसको हम बनाते हैं। तो पहले इसमें आप निकालो discount, हम निकालेंगे इसका सॉल्यूशन कर रहे हैं। तो discount ऑन डिवेंचर्स कितना आएगा आप सोचो, तो हमारा दस लाख है, छः परसेंट discount पे दे रहे हैं, तो दस लाख का छः परसेंट निकालोगे तो सिक्स अपॉन में हंड्रेड इंटू टेन लाख, ये निकल के आ गया सिक्सटी थाउजेंड। समझ में आ रहा? अब ये तो आया discount on debentures. अब हमसे क्या कह रहा है, सिर्फ फाइव ईयर्स में, यहाँ टेन्योर दिया है ना फाइव ईयर्स, मैंने कहा था एक फिक्स अमाउंट मैंने टाइम के बाद इसको राइट ऑफ करना है, सॉरी रिडीम्ड करना है, तो टेन्योर दे रखा है फाइव ईयर्स। तो अब ये जो सिक्सटी थाउजेंड है ये फाइव ईयर्स में बढ़ जाएगा। तो अब क्या करेंगे, Discount return of each year कितना होगा। अब ईच ईयर का आप निकालोगे, साठ हज़ार है, पाँच साल है, पाँच से डिवाइड कर दीजिए, ट्वेल्व थाउजेंड पर ईयर आ रहा है आपका। अब ये आपका आ गया ट्वेल्व थाउजेंड पर ईयर। अब इसी को हम अकाउंट बना के देखेंगे कि कैसे बनाएंगे। चलो मैं आपको वो भी एक छोटा सा बना के दिखाता हूँ, आपको I hope इतने में क्लियर हो जाएगा। ये है आपका discount on debentures है, इसको loss on issueofdebenture भी लिख लेना, मेरे पास जगह कम है इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूँ, ठीक है। अब यह फर्स्ट ईयर में चल रहा है, तो फर्स्ट ईयर में बेटा discount है, तो यहाँ पे आएगा discount on debentures कितना है, सिक्सटी थाउजेंड, हमने फर्स्ट ईयर में ये दिखा दिया। अब फर्स्ट ईयर का एंड जो होगा इकतीस मार्च को, वो जैसे सपोज करो मैं इसका कोई डेट ले लेता हूँ, तो इसका जो एंड आएगा इकतीस मार्च को, जो मान लो सपोज मैं आपको एक ईयर से दिखाता हूँ, तो सपोज करो टू थाउजेंड फाइव का है, ठीक है, ये अप्रैल में इशू हुआ था, तो टू थाउजेंड फाइव के अप्रैल के फर्स्ट को है। अब यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च दिखाइएगा आप, टू थाउजेंड सिक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाय में statement of profit and loss करके ट्वेल्व थाउजेंड इसमें दिखा देंगे, और बाय में फिर बैलेंस आ जाएगा, बैलेंस सी डी फोर्टी एट थाउजेंड। समझ रहे हो आप फोर्टी एट कैसे हुआ, क्योंकि यहाँ पे सिक्सटी है तो सिक्सटी हमने इंडिकेट कर दिया है इसको, सिक्सटी थाउजेंड ये आपका आ गया। अब ये वाला जो बैलेंस सी डी है ये फिर यहाँ पे टू थाउजेंड सिक्स में ही, टू थाउजेंड सिक्स में अप्रैल महीने में यहाँ पे आ जाएगा, अप्रैल में आप दिखा दोगे। तो अब ऐसे टू थाउजेंड सिक्स में हमने यहाँ पे फिर इसी को ये वाला जो बैलेंस है यहाँ पे दिखा दिया टू करके, इस साइड टू होता है, ठीक है, तो यहाँ हमने दिखा दिया टू बैलेंस बी डी करके, ये फोर्टी एट थाउजेंड यहाँ पे आ गया। अब फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू थाउजेंड सेवन आएगा, चूँकि समझ रहे हो अकाउंट क्लोज जो होगा मार्च में होगा, तो मार्च इकतीस को। अब यहाँ फिर वैसे दिखाएंगे बाय में statement of profit and loss, short में लिख रहा हूँ, आप इसको समझो, सिर्फ भावनाओं को समझो, चीज़ें तो आपको समझ में आ ही रही हैं। तो स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल में हम फिर ट्वेल्व थाउजेंड हम यहाँ पे इंडिकेट करेंगे, जो इस साल का राइट ऑफ होगा, क्योंकि हमें हर साल बारह हज़ार रुपये राइट ऑफ करना है। तो अब देखो फोर्टी एट में से ट्वेल्व गए, थर्टी सिक्स थाउजेंड जो है आपके बैलेंस में रह जाएगा। तो फिर इसको आप यहाँ दिखाओगे बैलेंस सी डी करके। अब ये फिर इस साल क्लोज कर दिया आपने 48,000 को, ठीक है। अब ये 48 हमने यहाँ पे फिर से इंडिकेट कर दिया, ये क्लोज हो गया हमारा, ठीक है। अब ये जो 36 बैलेंस है ये फिर यहाँ आ जाएगा 2007 में, तो 2007 डेट क्या हो जाएगा, अप्रैल फर्स्ट। अब यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, वैसे ही दिखाएंगे टू बैलेंस बीडी करके 36,000। फिर इस साइड फिर यहाँ 2008 में क्लोज होगा ये, तो मार्च में आप दिखाओगे ऐसे 31, यहाँ पे आ जाएगा बाय स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल के नाम से, statement of profit and loss के नाम से 12,000 रुपये आ गया। अब देखो 36 है, 12 है, फिर यहाँ पे आप राइट ऑफ करोगे तो ये 24,000 जो है आपका बैलेंस आ गया। बाय में बैलेंस सीडी करके आप ये दिखा दीजिएगा 24,000, 36, फिर यहाँ पे आपने टोटल दिखा। इस तरीके से अभी थर्ड ईयर पे हम पहुँचे हैं, ठीक है। अब ऐसे आप फोर्थ ईयर लाओगे 2009 में, फिर से 12,000 राइट ऑफ करोगे, ऐसे 2010 में 12,000 राइट ऑफ करोगे, 5 साल में ये कंप्लीट हो गया। तो ये आपको discount on debentures अकाउंट बनाना है, ठीक है। तो ये वाला भी हमने फर्स्ट केस का कर लिया कि अगर फर्स्ट केस होगा तो हम इसको कैसे करेंगे, समझ में आ रहा है आपको, ठीक है। आगे बढ़े, चलो तो अब हम इस वाले केस में आते हैं। If proportionate amount each year जो है वो राइट ऑफ करना है तो कैसे करेंगे। चलो तो देखो अब इस वाले केस में अगर प्रॉप्सिनेट अमाउंट ईच ईयर वाली बात हो तो हम कैसे करेंगे। चलो मैं इस ना इस डाटे को अभी डिलीट नहीं कर रहा हूँ, मैं इसी को यूज़ कर लूँगा। आप समझते हो मैं तो कंजूस हूँ, तो इतना कौन लिखेगा, आलसी वाली बात है। चलो इसे यूज़ करके देखेंगे कैसे यूज़ करते हैं। चलो फिर से एक बार वही इसी क्वेश्चंस को हम फिर से ले रहे हैं। अभी हमने क्वेश्चंस क्या कहा था कि कंपनी ने इशू किया है 10% डिबेंचर्स ऑफ 10 lakh at 6% debenture, 6% discount, sorry. अब यहाँ पे कंपनी ने 10% डिबेंचर 10 लाख वाले 6% discount पे इशू किया था। अब क्या कह रहा है, इसको रिडीम्ड करना है, redeemed by drawing rupees 2 lakh each year. अब यहाँ पे क्या कह रहा है, कंपनी जो है डिबेंचर्स को रिडीम जो करेगा वो कैसे करेगा, हर साल 2 लाख रुपए राइट ऑफ करेगा उसके हिसाब से। तो अब मैंने आपको बताया ना इंस्टॉलमेंट में पेमेंट होने की बात आ गई ना। चलो अब इसके लिए तो हमें छोटा सा एक टेबल बनाना होगा, वो भी सीख। तो चलो अब यहाँ पे एक बार में एक काम करते हैं, वो आपको याद है ना अभी सॉल्यूशन कर रहे थे हम, तो हमने discount निकाला था। तो चलो यहाँ भी वैसे करते हैं, सॉल्यूशन में हमें निकालना होगा discount on debentures. पीछे हमने निकाल रखा है कि आपको कैलकुलेट करके दिखाया है, इसलिए मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ 60,000। कैसे आया आपको याद है, ठीक है। वो बताया था ना 10 लाख का 6% निकाला था, निकाल लिया। अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, एक छोटा सा टेबल बनाना होगा। टेबल कैसे बनेगा वो समझ, ये अब इसमें जो हम बनाएंगे वो कैसे है, तो ये हो गया ईयर, ये हो जाएगा डिवेंचर्स आउटस्टैंडिंग जो बाकी है हमारे, ये इनका रेशियो निकाल दीजिएगा आप, और ये होगा discount राइट ऑफ का, राइट ऑफ का टॉपिक, समझे। तो अब ये हमारा कॉलम आपको बनके तैयार हो गया। चलो इसके बेसिस पे एक बार हम देखते हैं कि कैसे बनेगा। तो देखो हमारा 10 लाख का डिवेंचर है, तो फर्स्ट ईयर में हमने माना था 2005, याद आया ना आपको, या मैंने बताया 2005 में। तो 2005 में हमारे डिवेंचर्स आउटस्टैंडिंग कितने हैं बेटे, 10 लाख, ठीक है। अब तो 2005 में अब हम क्या करें, हर साल हम 2-2 लाख रुपए पे करेंगे। हमने कहा है ना यहाँ पे 2 लाख ईच ईयर, हर साल हम ड्रॉ कर रहे हैं। तो यहाँ पे 2006 होगा, यहाँ पे हो गया 8 लाख, क्योंकि हमने 2 लाख पे कर दिया। ऐसे 7 में आओगे तो 7 में हो जाएगा 6 लाख, ऐसे जब 8 में आएंगे तो यहाँ हो जाएगा 4 लाख, जब 9 में आएंगे तो 2 लाख, और 10 में ख़त्म, चूँकि हमने पेमेंट कर दिया होगा यहाँ पे, जब हम पे करेंगे तो ख़त्म हो गया। अब चलो इसका रेशियो काटो, इसको हम काटेंगे तो ये कितने बार में कटेगा, एक बार में, ये 2 बार में, ये 3 बार में, ये 4 बार में और ये 5 बार में। समझ में आ रहा है ना। देखो इसके 5 0 5 0 5 0 कट गया, 2 का एक बार में, ये 2 बार में, ये 3 बार में, ये 4 बार में, ये 5, तो ये इनका रेशियो बन गया, ठीक है। अब इसके बेसिस पे हम discount निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, चलो पहले वाले को देखते हैं। तो ये कितना है, इसका टोटल करोगे तो कितना होता है, जैसा याद करो तो हम अकाउंट्स में तो ऐसे ही करते हैं, 5 4 9, 9 3 12, 12 2 14, 1 15 है, तो इसका टोटल 15 है। तो हमारा ये वाला जब हम अमाउंट निकालेंगे तो 5 अपॉन में 15 दिख रहा। चलो आपको साफ साफ करने के लिए मैं थोड़ा बड़ा बना रहा हूँ, 5 अपॉन में 15 इंटू जो discount की अमाउंट है 60,000। अब इसको आप काट लो, 4 टाइम्स में वो कट गया, या 5 से ये 3 टाइम्स में कट गया, और 3 से ये कट गया 20,000। तो फर्स्ट ईयर का जो आया वो 20,000 आया। ऐसे जब हम दूसरे साल का निकालेंगे, चलो मैं आपको एक और टेबल दिखा दूं, ये 4 अपॉन में 15, ठीक है, ये सेकेंड ईयर का निकाल रहे हैं, इंटू 60,000। जब ये निकालेंगे तो ये भी ऐसे ही काटोगे बेटा, तो ये कितने कटेगा, 15 से 4 बार में कट गया, तो यहाँ पे आ गया 16,000। एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, सपोज करिए 3 वाले को देखो, तो 3 अपॉन में 15 करोगे इंटू 60,000 है। जब ये निकालोगे ये भी कट के 12,000 आएगा। मतलब इस तरीके से अमाउंट रिड्यूस होता जा रहा है, पहले साल 20 हुआ, फिर 16, फिर 12, फिर 8 और 4।
ऐसे करके ये रिड्यूस होके आएगा। अब हम इसको इसमें बनाने का सीखते हैं कि यहाँ पे हम कैसे डालेंगे। तो देखो अब कई बार आलस बड़े काम की चीज़ होती है, देखिए कितने आसानी से मैं बच गया, ठीक है। तो आप भी ऐसा आलस करना, लेकिन ज़्यादा मत करना क्योंकि आप पेन वाले हो, आप लोग आलस नहीं कर पाओगे। तो अब देखो discount तो हमारा सिक्सटी थाउजेंड था, अब फर्स्ट ईयर में हमें राइट ऑफ कितना करना है, ट्वेंटी थाउजेंड, चूँकि अप्रॉक्सीमेट की बात है, पहले साल तो हम पूरे दस लाख यूज़ कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ईयर जो स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल में हम दिखाएंगे वो ट्वेंटी थाउजेंड दिखाएंगे। अब हमारा बैलेंस कितना आया फोर्टी, ये फोर्टी थाउजेंड हमने यहाँ दिखा दिया। अब यही फोर्टी अगले नेक्स्ट ईयर में फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब इस साल सेकेंड ईयर में हमारा राइट ऑफ करने का अमाउंट कितना है सिक्सटीन, तो सेकेंड ईयर में आप क्या करोगे सिक्सटीन थाउजेंड को राइट ऑफ करोगे। अब बैलेंस निकालो, यहाँ फोर्टी का फोर्टी ही रह गया और यहाँ भी आप फोर्टी लिख दोगे तो बैलेंस कैसे निकलेगा, फोर्टी थाउजेंड में सिक्सटीन माइनस किया ट्वेंटी फोर थाउजेंड आपका बैलेंस सीडी रह गया। अब इस बैलेंस सीडी को फिर हम नेक्स्ट ईयर में ला रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका ऐसे ट्वेंटी फोर थाउजेंड हो गया, यहाँ नीचे ट्वेंटी फोर थाउजेंड है। अब इस साल जो हमें राइट ऑफ करना है, मैंने निकाला है ना कितना ट्वेल्व थाउजेंड आ रहा, तो इस साल हम पी एन एल में फिर से ऐसे ट्वेल्व थाउजेंड दिखाएंगे। अब जो बैलेंस सीडी रह गया वो हमारा फिर से ट्वेल्व थाउजेंड ही रह गया, तो ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड जो है आपका ऐसे आ गया। फिर इसको आप उठा के लाओगे यहाँ पे बैलेंस बीडी होगा, फिर इस साल जो आप अगली बार आप निकालोगे तो टू बाय फिफ्टीन करके निकालोगे, वो आपका एट थाउजेंड आएगा, वो दिखा दोगे। फिर नेक्स्ट ईयर जब आप दिखाओगे तो वन बाय फिफ्टीन करके निकालोगे, वो फोर थाउजेंड आएगा, वो राइट ऑफ कर दोगे। इस तरीके से ही आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा discount ऑन Debentures का। देखो अब इस वाले में और उस वाले में फ़र्क क्या है, ये बिल्कुल एक practical तरीका है कि पहले हमने दस लाख रुपए हमारे पास लोन था तो हमने ज़्यादा इंटरेस्ट को राइट ऑफ किया, दूसरे साल हमने कम है एट लाख है तो उससे कम किया, उसके बाद सिक्स लाख है उससे कम किया, आगे चार होगा तो और कम होगा, दो होगा तो और कम हो जाएगा। तो ये एक तरीका है, एक practical तरीका। इसमें एक ट्रिक और क्या हो सकता है कि डिबेंचर्स का जो रिडम्पशन है वो ज़रूरी नहीं है कि यहीं पे स्टार्ट हो, हमने फर्स्ट ईयर से स्टार्ट कर लिया। अब कई बार Question में क्या करता है कि डिबेंचर्स का रिडम्पशन है जो अलग टाइम पे दिखाएगा, जैसे कह दिया यहाँ पे कि डिबेंचर्स का रिडम्पशन है जो थर्ड ईयर में होगा चार लाख, फोर्थ ईयर में होगा चार लाख और फिफ्थ ईयर में होगा दो लाख। तो क्या करोगे, फर्स्ट ईयर में दस, सेकेंड भी दस, थर्ड भी दस। अब कह रहा है क्या, थर्ड ईयर में चार लाख पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे नेक्स्ट वाले में होगा चार लाख पे करने पे छः लाख, फिर इस वाले में आएगा। चलो जैसे मैं आपको एक एग्जांपल इसी को दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे यही वाली वैल्यू है, तो फर्स्ट ईयर में तो आपके दस लाख ही रह गए, सेकेंड ईयर में कितना रहेगा वो भी सेम रहेगा, चूंकि सेकेंड ईयर में हमने कुछ नहीं पे किया। मैंने आपको एग्जांपल दिया क्या है कि थर्ड ईयर से वो स्टार्ट कर रहा है, थर्ड ईयर में भी एंड में देगा तो थर्ड ईयर तो पूरा हमने यूटिलाइज किया दस लाख। अब हम यहाँ पे चार लाख पे करेंगे तो छः लाख आएगा, फिर कहें नेक्स्ट ईयर फिर 4 लाख पे कर दिए तो 2 लाख रह गया और तीसरे साल ख़त्म। अब जब रेशियो कटेगा तो ये कैसे आएगा, जैसा सोचो इसका, ये तो हो गया 1, ये हो गया 3, ये हो गया 5, ये हो गया 5, ये हो गया 5। समझ रहे हो कैसे क्या, सबके 5 5 जीरो पहले ले ली। अब 2 का 1 से कटेगा, ये 3 से कटा, 2 के टेबल से ये 5 बार में, ये भी 5 बार में, ये 5 बार। अब इसका जब रेशियो निकालोगे तो 5 5 10, 5 15 और 3 18 1 19 है। तो जब यहाँ पे इंटरेस्ट निकाल रहे होगे तो 5 अपॉन में 19 इंटू जो 60,000 है वो 60,000 के बेसिस पे वो होता। समझ में आ रहा? कई बार इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। क्वेश्चंस में जो डिवेंचर्स के रिडम्पशन है कहाँ से स्टार्ट होगा, वहाँ से आप राइट ऑफ करना शुरू करोगे ईयर में, और उसके बेसिस पे रेशियो आएगा, उसके बेसिस पे आपके discount निकलेंगे। देन फिर आप जर्नल एंट्रीज, सॉरी वो discount या discount on issue of debentures या loss on issueofdebentures का जो अकाउंट है वो अकाउंट बनाओगे और अकाउंट को क्लोज कर दोगे। तो इस तरीके से ये सारे टॉपिक आपके डिवेंचर्स के हो गए। हम आगे मिलेंगे आपसे रिडम्पशन ऑफ डिवेंचर्स की टॉपिक पे। Wish you all the best. जाते जाते चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए। इससे हमारे प्रयास को भी बल मिलेगा और आपके भी दोस्तों को फ़ायदा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में next time. Thank you very much.